Hello class tenth, how are you guys? कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। मेरा नाम है सुभद्रा माथनकर, आप सभी की science टीचर। तो गाइस आज एज I promise कि आप लोगों को मैं electricity का वन शॉट दे दूंगी, तो हम लोग electricity पढ़ने वाले हैं। Electricity आज के लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो कि मतलब ऐसे सोचो कि इमेजिन नहीं कर सकते इसके बिना जीना, है ना। अगर electricity नहीं होती तो हम जंगलों में रहते, ऐसा कुछ पॉसिबल है कि मोस्टली अभी हम लोग जंगलों में ही होते और सोच रहे होते कि क्या करें, आदि मानव की तरह जंगलों में झुग्गी झोपड़ियों में रहते। तो लाइफ बहुत डिफरेंट होती है अगर electricity नहीं होती। तो चलिए बात करते हैं electricity के बारे में बहुत सारी आज, और हम जानेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स के बारे में, ऐसे चीज़ों के बारे में, ऐसी इलेक्ट्रिक डिवाइसों के बारे में जो हमारी लाइफ में हम रेगुलरली यूज कर रहे हैं, बट उसका मेन फंडा हमको अब तक पता ही नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं छोटे से प्यारे से कोट के साथ में, और वो कोट आपके सामने लिखा हुआ है, success is not how high have you climbed but how you make a positive difference to the world. अब सक्सेस का मतलब किसी के लिए भी कुछ भी हो सकता है। किसी के लिए एक अच्छी लाइफ जीना सक्सेस हो सकती है, किसी के लिए शांति भरी लाइफ जीना सक्सेस हो सकती है, किसी के लिए लाइफ जीना सक्सेस है, किसी के लिए पैसे कमाना, अमीर बनना सक्सेस है, किसी का बिजनेस खड़ा करना, किसी के पापा के सपनों को पूरा करना, हर किसी के लिए सक्सेस का मतलब अलग हो सकता है। बट वो सक्सेस तभी सक्सेसफुल है जब वो वर्ल्ड को चेंज करने के लिए एक पॉजिटिव डिफरेंस क्रिएट कर रही है, अदरवाइज वो किसी भी काम की नहीं है। तो चलिए इस प्यारे से कोट के साथ में हम लोग आज आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके पास में electricity की। Electricity हमारी लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, एग्री है ना। मान लो तुम्हारे पास electricity नहीं होती, मोबाइल फोन्स होते ना, क्या तुम्हारे पास में गाड़ी घोड़े जो तुम अभी चला रहे हो क्या वो होते? नहीं, घोड़े तो होते, गाड़ी नहीं होती, ठीक है। क्या तुम्हारे पास में जो भी तुम यूज कर रहे हो चीजों का मैकेनिकली या फिर जो भी हम लोग बोले तो क्या वो होता? नहीं, पॉसिबल नहीं है ना। मिक्सर होता ना हीटर होता, है ना, ना ही इलेक्ट्रिक बल्ब होता, यानी कुछ नहीं होता बेसिकली। तो electricity जिस तरीके से हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसके बारे में समझना भी हमारे लिए उतना ही जरूरी होता है। तो चलिए बात करते हैं इसके बेसिक फंडामेंटल्स की। फंडामेंटल्स क्या है जानते हैं। तो electricity का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है इसको जानने के लिए हमें एक एटम के बारे में समझना पड़ेगा। Everyone know what atom is. मेरे ख्याल से क्लास 9 तक के सबको पता होता है कि एटम क्या है। तो मेरे ख्याल से सबको पता है कि एक एटम जिसके अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स होते हैं जिन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, और उनके आसपास सराउंड में इलेक्ट्रॉन्स जो है डिफरेंट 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 कक्ष, मतलब सेल के अंदर ऑर्बिट्स के अंदर घूमते रहते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ एटम के अंदर जो चीजें मैंने आपको बोली कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ऑर्बिट कर रहे हैं, दैट मीन्स कि हमारे पास में ओनली इलेक्ट्रॉन्स जो है वही एक ऐसा पार्ट है जो एटम को छोड़ के कहीं भी जा सकता है। यस, इलेक्ट्रॉन एक ऐसा पार्ट है जो कि एटम को छोड़ के किधर भी जा सकता है, फर्क नहीं पड़ता। यानी कि ओनली एक मूविंग पार्ट पूरे एटम में होता है और वो है आपका इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जिसके ऊपर हम कहते हैं कि नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स है ये। तो ये पार्टिकल्स क्या है, इन्हें हम सब एटॉमिक पार्टिकल बोलते हैं। सब एटॉमिक पार्टिकल यानी एटम के अंदर पाए जाने वाले। तो एक होता है इलेक्ट्रॉन, दूसरा होता है प्रोटॉन और third one is neutron. Electron को हम हाईली नेगेटिवली चार्ज कहते हैं, जबकि प्रोटॉन को पॉजिटिवली चार्ज एंड न्यू आपके पास में जो न्यूट्रॉन्स होते हैं उनके ऊपर न्यूट्रल चार्ज होता है। प्रॉब्लम ये है हमारे पास में कि हम मैम इनको क्यों पढ़ रहे हैं, हमको electricity पढ़नी है। भाई बात तो बिल्कुल सही है, तुमको पढ़नी तो electricity है, बट electricity पढ़ने के लिए तुमको एटम के बारे में इतना ज्ञान तो जरूरी था भाई कि इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वही मूव कर सकते हैं। सबसे बेस्ट फंडामेंटल चीज क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स अकेले हैं जो कि मूव करेंगे, बाकी कोई नहीं करेगा, है ना। ये चीज दिमाग में बिल्कुल क्लियर रख लेना कि इलेक्ट्रॉन के अलावा कोई हिलेगा डुलेगा नहीं। कौन हिलेगा? इलेक्ट्रॉन हिलेगा। किधर जाएगा वो, कहाँ जाएगा, कैसे क्या करेगा, उसके बारे में हम लोग आज की क्लास में पढ़ेंगे, कवर अप करेंगे। तो पहली बात मैंने यहाँ पे बोला कि इलेक्ट्रॉन एक नेगेटिव चार्ज होता है। How many of you know what charge is? किसी को पता है चार्ज क्या होता है? फटाफट कमेंट सेक्शन में चार्ज क्या है, डेफिनेशन ऑफ चार्ज। नहीं पता, नहीं पता चार्ज क्या है? डोंट वरी यार, मैं हूं ना, फिर क्या दिक्कत है। चलो, charge basically is nothing but it is a property, property behaviour कह सकते हो उसको। जैसे कोई कुछ फंडामेंटल प्रॉपर्टीज होती है हर किसी एटम की कि यार इसके पास इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, ये फंडामेंटल प्रॉपर्टी, इसके अलावा कोई अदर पार्टिकल नहीं पाया जाता, है ना। तो ये एटम की प्रॉपर्टी है। वैसे ही इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टी की उसके ऊपर ना नेगेटिव चार्ज होता है। अब नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो भाई नेगेटिव चार्ज मतलब कि क्या, कहने का मतलब तुम्हारे स्कूल में फिर बोल रही हूँ कि बहुत सारे लड़के लोग होते हैं, है ना, कुछ एकदम नकझड़े होते हैं, एकदम बिल्कुल बुली करना पसंद करते हैं, कुछ लोग होते हैं जो टीचर को परेशान करते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के तुम्हारे टाइप, तुम्हारे स्कूल में स्टूडेंट होते हैं। तो हम बोलते हैं कि यार वो बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट है, एकदम बिल्कुल तगड़ा स्टूडेंट है यार, बिल्कुल होशियार है, आइंस्टीन का पिताजी है वो, ऐसे बोलते हो ना तुम। सेम चीज तुम बोलते हो कि यार वो कितनी सुंदर लड़की है, वाह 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 वाह, सुंदर कन्या। तो ये सुंदर शब्द आप प्रयोग कर रहे हो, आप ब्रिलियंट शब्द प्रयोग कर रहे हो, तो ये क्या है, नेचर है, बिहेवियर है सबका। वो बोलते हो कि यार उसका बहुत रूड हो मैम आप, या फिर टीचर हमारे बहुत रूड होते हैं। तो rude word is what, it is a kind of हम शो कर रहे हैं कि यार वो बिहेव है, तो वो बिहेवियर थोड़ा सा रूड करते हैं, यानी कि उनका बिहेवियर है कि थोड़े से वो अच्छे से बात नहीं करते या बहुत टाइटली एकदम स्ट्रिक्टली बात करते हैं, दैट इज बिहेवियर। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम कहते हैं कि यार ये तो नेचर है उनका।
है ना। और हमें उसके एज इट इज नेचर को एक्सेप्ट भी करना चाहिए। अगर कोई ब्यूटीफुल है तो है, ठीक है, अगर कोई सुंदर है तो है भाई, सिंपल सी बात है, तारीफ करने में क्या ही बुराई है, है ना। तो ऐसे ही मैं बोल रही हूँ कि हमारे पास एटम में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स ऐसे पार्टिकल है जिन पे हम बोलते हैं कि नेगेटिव चार्ज है। एक basically charge is nothing but kind of behaviour. Charge को मेजरमेंट किया जाता है किसके अंदर, कुलाम्स में, बिकॉज कुलाम करके एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने सबसे पहले इसके बारे में डिस्कवरी करी थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके पास में कि हमारे पास में एग्जैक्टली व्हाट चार्जेस, ठीक है। तो the property of matter where it has more और fewer electrons than protons in its atom. तो कहने का मतलब क्या है, तुम्हारे पास में कोई भी एक एटम होता है, तुम्हारा एटम, जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा सोडियम एटम, सोडियम एटम के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, number of electrons are equal to number of proton are equals to 11, am I right? Sodium के अंदर 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 11 प्रोटॉन होते हैं, एंड टोटल चार्ज क्या होता है इसके ऊपर हम बोलते हैं कि यार total charge is zero. But what, हम सब जानते हैं कि सोडियम एटम के आउटर मोस्ट शेल में एक सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है जो कि उसको लीव कर देता है। तब हम बोलते हैं कि यार सोडियम के पास में इलेक्ट्रॉनों की कमी है, that means it has a positive charge. तब इस पोजीशन में यहाँ पर सोडियम के पास में 10 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एंड उसके पास में 11 प्रोटॉन्स होते हैं। दैट इज द रीजन कि उसके पास में एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो ये कहलाता है पॉजिटिव चार्ज एटम। फिर इसको हम लोग आयन भी बोलते हैं, सोडियम आयन, सोडियम आयन, ठीक है। सेम चीज अगर मैं क्लोरीन की बात करूं, क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, दैट मींस व्हाट कि इसने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लिया है। क्लोरीन के पास में 17 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बेटा और 17 प्रोटॉन्स भी पाए जाते हैं, इसमें किसी को शक नहीं ना। तो सेम चीज है कि जब वो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा गेन कर लेता है, क्योंकि इसकी आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं और पूरी शेल को कंप्लीट करने के लिए उसको एक क्या चाहिए होता है, इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, एक इलेक्ट्रॉन नीडेड होता है, तो वो क्या करता है, ले लेता है। तो उसके पास में बच जाते हैं टोटल 18 इलेक्ट्रॉन एंड 17 प्रोटॉन होते हैं। And that is the reason कि एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है तो क्या आ गया उसके ऊपर, नेगेटिव चार्ज आ जाता है। That means it is a property of an atom. तो चार्ज को डिफाइन करने के लिए आप इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो। ये मैंने कहीं से नहीं, मैंने बहुत सर्च किया, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि चार्ज को कैसे डिफाइन करें। तो हम बहुत लाइक होता है ना कि टीचर का काम है कि यार आपको बताना, तो चार्ज एक बिहेवियर होता है, ठीक है। तो चार्ज को मेजर किया जाता है कुलाम में। कुलाम एक साइंटिस्ट थे, इसे हम लोग सी से डिनोट करते हैं, ठीक है।
अब क्वेश्चन ये है मैम, अब क्वेश्चन ये है कि हम कैसे पता करें कि कितना चार्ज किसी पर प्रेजेंट है। अगर कोई टीचर नकचड़ी है तो वो कितनी नकचड़ी है, कितने परसेंटाइल? अरे यार ये तो बहुत क्यूट है, हंड्रेड परसेंट क्यूट है, सेवेंटी परसेंट क्यूट है, सिक्सटी परसेंट क्यूट है, कितनी क्यूट है ये तो डिपेंड करता है। तो वैसी ही चीज है तुम्हारे पास में कि अगर मैंने बोला चार्ज तो कितना चार्ज किसी पर पाया जाता है। तो बात करते हैं फॉर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb का चार्ज। एंड तुम्हारे पास में प्रोटॉन के ऊपर होता है कितना, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Difference क्या है कि ये नेगेटिव चार्ज होता है और ये आपके पास पॉजिटिव चार्ज होता है, और इन दोनों का जब सम किया जाए तो तुम्हें जीरो मिलेगा। ठीक है, सिंपल सा लॉजिक है तुम्हारे पास में, ये नेगेटिवली चार्ज होता है, ये पॉजिटिवली चार्ज होता है। ठीक है, तो ये टोटल चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पर। ध्यान से सुनना क्या बोला मैंने, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज का क्वांटिटी कितना होता है। मैंने कहा एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना है, सब लोग सुनना, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है बच्चा, सब लोग ध्यान से सुनना। मैंने कहा वन इलेक्ट्रॉन पर क्यू का वैल्यू कितना होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अगर मैं आपसे बोलूं कि टू इलेक्ट्रॉन्स पे कितना चार्ज होगा तो you will be multiplying it, तो Q is equals to two multiply by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अगर मैंने बोला कि टेन इलेक्ट्रॉन्स पे कितना टोटल चार्ज होगा तो व्हाट विल यू डू कि टेन इलेक्ट्रॉन्स पे Q is equals to ten multiply by one in, uh, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. इसमें किसी को शक? यानी कि there is a formula for that. आप किसी भी इलेक्ट्रॉन पे टोटल या किसी भी एटम पे मान लो कि टोटल, अ, टेन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है, मैं जस्ट एज्यूम कर रही हूँ कि कोई एक मेरे पास में एटम है जिसपे मैक्सिमम फोर या थ्री इलेक्ट्रॉन्स है, तो किसी भी पार्टिकल पे या किसी भी चीज के ऊपर, किसी भी तुम्हारे पास में मैटर के ऊपर कितना टोटल चार्ज प्रेजेंट है वो तुम कैलकुलेट कर सकते हो विद दिस फॉर्मूला। यहाँ पे एन क्या है, एन इज नथिंग, तुम्हारी गिनती वन टू थ्री फोर, इसे कहा जाता है चार्ज का क्वांटाइजेशन। ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं चार्ज का क्वांटाइजेशन, यानी कि तुम्हारा Q is equals to होता है एन ई, जहां पे E is nothing, E is total charge on one electron. कहने का मतलब यह है कि एक इलेक्ट्रॉन पे तुम क्या करोगे, वन का मल्टीप्लाई करोगे, एक, एक इलेक्ट्रॉन पे टोटल चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. दो इलेक्ट्रॉन पर कितना होगा नेट चार्ज, ये मैं बात कर रही हूँ बेटा नेट चार्ज की। ठीक है, तुम्हारे पास में दो इलेक्ट्रॉन पे कितना होगा, two multiply by this, three multiply by this, four multiply by this, five multiply by one electron पर जितना चार्ज है वो टोटल आपके उस मैटर के ऊपर चार्ज होगा। इतनी बात समझ में आई, उस पार्टिकल पे उतना चार्ज होगा। तो यहाँ से एक चीज समझ में आई कि क्या ये हमारे पास में एक जनरलाइज फॉर्मूला बन सकता है। बिल्कुल, ये तुम्हारे पास में एक बहुत ही जनरलाइज फॉर्मूला है, नाम होता है इसका तुम्हारे पास में क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। ठीक है, ये काफी बेसिक फंडामेंटल चीज है जो कि आप लोग सीखोगे, ठीक है। तो SI unit of electric charges nothing but coulomb, which is equivalent to the charge contained nearly 6 into 10 to the power 18 electrons. अब क्वेश्चन है तुम्हारे पास, मैंने तुम्हें एक फॉर्मूला बताया Q is equals to N E, यहाँ तक सबको समझ में आया? यहाँ तक मुझे लगता है कि हर किसी बच्चे के दिमाग के जो स्क्रू है वो टाइट हो गए, है ना। अब स्क्रू को ढीला मत होने देना। अब समझो, यहाँ पे मैंने बोला कि एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज है, कितना चार्ज है? मैंने कहा एक इलेक्ट्रॉन पे टोटल Q का वैल्यू होता है and that is 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. तो क्या मुझे कोई एक क्वेश्चन का आंसर दे सकता है कि हाउ मैनी इलेक्ट्रॉन, यानी कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के ऊपर इतना चार्ज होगा? मतलब कि यहाँ पे बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे n का वैल्यू फाइंड आउट करके दिखाओ। हमने बोला कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ये Q का वैल्यू है ऑन वन इलेक्ट्रॉन। तो मुझे बस n का वैल्यू फाइंड आउट करो कि इतने चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पाए जा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हमारे पास में, तो हम लोग दे, टोटली देख सकते हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन के ऊपर ये टोटल चार्ज होता है। तो भाई चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो here Q is equals to N he, and हमको वैल्यू फाइंड आउट करनी है n की। N हमारे पास में है क्वांटाइजेशन नंबर, तो इसके बारे में बात करते हैं तो n का वैल्यू निकालोगे बाय Q by E। तो Q कितना ले रहे हैं हम, एक कुलाम। तो बेसिकली क्वेश्चन हमारे पास में एक कुलाम चार्ज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ना, मतलब हमारे पास में ये है if Q is equals to N E, तो मुझे बस इतना बता दो कि एक कुलाम चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पाए जाएँगे, दैट्स इट, ठीक है। चलो हम बात करते हैं इसके बारे में। तो यहाँ से हमारे पास में क्या आ जाएगा, तो यहाँ से तुम सॉल्व, सॉल्व करोगे तो हमारे पास में Q का वैल्यू मैंने वन पुट कर दिया बिकॉज मुझे वन कुलाम का वैल्यू निकालना है एंड मुझे E से डिवाइड करना है, यानी one point six into ten to the power minus nineteen से मैंने डिवाइड कर दिया। सॉल्व करोगे 0.6 समथिंग कुछ ten to the power plus nineteen आएगा, that means the number of electrons कितने हो जाएंगे भाई, चलो बताओ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, n is equals to हमारे पास में हो जाएगा लगभग six into ten to the power eighteen, क्योंकि सॉल्व करने पर ये zero point six two five something कुछ आएगा, multiply ten to the power minus nineteen है तो ऊपर जाके प्लस नाइनटीन हो जाएगा। तब सॉल्व करोगे इसको तो आपके पास में n का वैल्यू आ जाएगा इतना। यानी क्या तुम सोचो, तुम सोचो कि तुम्हारे पास में एक कुलाम एक कूलम चार्ज निकालने के लिए, एक कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं ये निकालने के लिए जब तुमने ये सॉल्व किया, तुम्हारे पास में six multiply by ten to the power eighteen electron है भाई, तुम बिलीव कर रहे हो? टेन टू द पावर एटीन कितना होता है भाई? लाख, दस लाख करोड़, दस करोड़ कितने भाई, तुम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हो। Number of electrons are so many electrons है, तो सोचो कि एक कूलम चार्ज में इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। तुम जबकि ये सोचो कि एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज माइनस नाइनटीन है, जबकि एक कूलम चार्ज में six into ten to the power eighteen electrons है, ठीक है। तो दैट इज द रीजन मैंने आपको ये फॉर्मूला इंट्रोड्यूस करवाया था, ठीक है। कहीं कहीं पूछ लेते हैं, कहीं कहीं नहीं पूछते हैं। It can found with a simple formula of total charge on a particle can be given as this, ठीक है। तो total charge on a particle can given by N E coulomb, and if we put Q is equals to 1 here, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक्यूरेट वैल्यू मिल जाएगी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की इन 1 कूलम। चलो अब बात करते हैं आपके पास में करंट क्या है। तो मैंने चार्ज पढ़ा दिया आपको, चार्ज मेरे ख्याल से अब आप लोगों ने समझ लिया कि what charge is. Charge is nothing, atom के अंदर हमारे पास में जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो टोटल चार्ज होता है, जो तुम्हारे पास में प्रोटॉन के ऊपर जो चार्ज होता है, तो किसी एटम पे अगर कोई प्रोटॉन छोड़ के, सॉरी प्रोटॉन बोल रही हूँ, इलेक्ट्रॉन छोड़ के जाता है या प्रोटॉन जो है आपके पास में रह जाता है, तो वो एक्स्ट्रा चार्ज का जो क्वांटिटी है दैट इज योर चार्ज, है ना, एटॉमिक चार्ज जो तुम्हारे पास में हो जाएगा। अब बात करते हैं करंट की। तो करंट क्या है? तो हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि आपके पास में जो चार्जेस है वो क्या होते हैं, चार्जेस आपके पास में है, प्रेजेंट है किसी भी, अ, सब्सटेंस के अंदर, ठीक है। और वही चार्जेस क्या करते हैं, जब फ्लो करने लगते हैं, दैट मींस दैट इलेक्ट्रॉन्स जो है वो फ्लो करने लगते हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जब फ्लो करना स्टार्ट करते हैं, समझो पहली चीज हमारे पास में क्या थी, हमने सिर्फ एक चार्ज के बारे में पढ़ा और वो था हमारे पास में इलेक्ट्रॉन, जिसके ऊपर टोटल चार्ज कितना था, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb का चार्ज है। पहली बात तो उसके ऊपर इतना चार्ज है, अब वो चार्ज मूवमेंट में है, घूम रहा है, वो घूम रहा है, घूम रहा है, है ना। दिल्ली की सड़कों पे नहीं घूम रहा, ना ही गुड़गांव की, वैसे भी पानी भरा है आजकल, नाव में चलना पड़ता है यहाँ पे। तो भाई हम बात कर रहे हैं यहाँ पे करंट की। तो करंट क्या है basically, current is nothing the flow of electric charge with respect to time. अगर टाइम के रिस्पेक्ट में चार्जेस फ्लो होते हैं, चाहे वो एक सेकेंड हो, चाहे वो सब मिली सेकेंड्स हो, चाहे वो नैनो सेकेंड्स में चार्जेस फ्लो हो रहे हो, सेकेंड है आपके पास में तो मिली सेकेंड प्रेजेंट हो सकता है, नैनो सेकेंड प्रेजेंट हो सकते हैं, है ना। तो वही चीज है हमारे पास में कि जब चार्जेस फ्लो होते हैं तो कितने नंबर ऑफ चार्जेस फ्लो होते हैं per unit of time, that is your current.
तो हमारे पास में क्या है, the flow of electric charge is known as electric current. Electric current is carried by moving electrons through a conductor. If net charge Q flows across any cross section of conductor and time t, then the current I will be, what will be the formula for this is current is nothing but rate of flow of charge with respect to time. तो ये क्या हो गया आपके पास में, दिस इज योर करंट, जिसके बारे में आप परेशान हो रहे थे। तो बेसिकली करंट क्या है, तुम सोचो कि तुम्हारे पास में वाटर मॉलिक्यूल्स है, वाटर मॉलिक्यूल्स H2O, सबको केमिस्ट्री आती है भाई, इतना तो बड़े केमिस्ट्री में हम लोग कि H2O सबको पता है। तो H2O जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के क्या बनता है आपके पास में, वाटर का पूरा का पूरा एक जो आप देख रहे होते हो वो वाटर बनता है ना, ड्रॉपलेट बनती है आप मान लो। तो जब drop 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 flow होती है, जब वाटर की बहुत सारी ड्रॉप्स फ्लो होती है तो क्या बनती है, एक छोटी सी स्ट्रीम बन जाती है, एक करंट बन जाती है। जैसे कि रिवर्स में होता है, नदियों में होता है ना, नदियों में पानी फ्लो होता है, तो फ्लो क्या है वो, वो वाटर की ड्रॉपलेट्स फ्लो हो रही है ना, बेसिकली नथिंग। अगर पानी के अंदर पानी बह रहा है तो वो क्या है, वो कॉम्बिनेशन ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स है, तो वाटर की ड्रॉपलेट्स का कॉम्बिनेशन फ्लो हो रहा है। तो सोचो सेम सेम चीज, सेम चीज यहाँ पर भी है कि कंडक्टर वायर है, हमको नहीं पता एक्स वाई जेड, कोई कंडक्टर वायर है, एक कंडक्टर वायर है, और यहाँ पे क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो फ्लो आउट हो रहे हैं because of some electric force, है ना। ये हवा में ही फ्लो हो गए, हवा में फ्लो नहीं होते। ये फ्लो होने के लिए आपको चाहिए होता है एक इलेक्ट्रिक फोर्स, और उसके कारण वो फ्लो होते हैं। And that is the thing कि इनके फ्लो के कारण एक करंट, एक स्ट्रीम बन जाती है, और उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं करंट, जो कि इलेक्ट्रॉन की अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होती है। हम समझेंगे इसको थोड़ा लेट, ठीक है। तो इसको हम एक यूनिट से रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसा unit of current will be ampere. Ampere एक साइंटिस्ट थे, इसे हम लोग कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। चलो अब समझते हैं कि किसी भी कंडक्टर के अंदर, कंडक्टर क्या होते हैं, कंडक्टर वे हमारे पास में सब्सटेंस होते हैं जिसके अंदर करंट फ्लो होती है। हम लोग और डिटेल में समझेंगे, पर समझो कि किसी भी सब्सटेंस में, चाहे वो तुम्हारे घर का तांबे का तार हो या फिर वो तुम्हारे घर में जैसे जो भी तुम इलेक्ट्रिकल थिंग यूज कर रहे हो, तो सोचो जितनी भी तुम्हारे आसपास चीज है, तुम्हारा even mobile phone, you are using mobile phones ना, उसमें भी तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं। वो कैसे हमको समझना है वही हमारे लिए मैटर करता है। तो चलिए बात करते हैं आपके पास में कि यार कैसे कोई भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं। तो आप सबको पता है बैटरी, बैटरी सबने देखी है, मेरे पास में भी एक बैटरी है जो कि मेरे सेल में लगी हुई, से, सेल बोल रही हूँ, मेरे पास में इस रिमोट में लगी हुई है। रिमोट में अपने पास में है एक बैटरी, और बैटरी क्या करती है, बैटरी देती है इलेक्ट्रिक फोर्स।
बैटरी देती है एक ऐसा फोर्स जो कि इलेक्ट्रॉन को मजबूर कर देता है मूव करने में। आपको इतना जानना है कि बैटरी क्या करती है ना, ऐसे दम लगाती है, अरे जा रे जा, जल्दी जा। तुम देखो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये बैटरी है, इसको लगा कि अरे यार बैटरी हमारे पास में है, तो बैटरी ने देखा क्या किया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन चुराया, है ना, बैटरी ने मजबूर कर दिया। देखो बैटरी ने मजबूर कर दिया कंडक्टर में कि तुम मेरे पास पास में इलेक्ट्रॉन लेकर आओ। तो बैटरी का जो पॉजिटिव साइड होता है, है ना, किसी भी सर्किट को देखो, अगर सर्किट को रिप्रेजेंट करना है बेटा तो आप देख सकते हो कि सर्किट को हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं लाइक दिस। ये मान लो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब है, यहाँ पे एक स्विच लगा दो, ठीक है, ये आपका स्विच हो गया, यहाँ पे आपने बैटरी लगा दी, तो this is your electrical circuit. एक सिंपल सर्किट है ये, बहुत ही सिंपल सर्किट है आपका। अब इस इलेक्ट्रिक सर्किट को ध्यान से देखो, मैंने क्या बोला, बैटरी में जब आपके पास में आप बैटरी लगाओगे, स्विच ऑन करोगे, तभी करंट फ्लो होती है। अब क्वेश्चन ये है कि करंट कैसे फ्लो हो रही है भाई, तो तुम देखो यहाँ पे तुम्हारे पास में ये बैटरी का पॉजिटिव सिरा है, पॉजिटिव सिरे को चाहिए होता है इलेक्ट्रॉन, इसने इलेक्ट्रॉन जो है एटम से चुरा लिया। अब दूसरा वाला जो एटम है वो अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तीसरा जो एटम है अब वो बोलता है कि यार मुझे भी दे दो यार, दे दो दे दो, खाली हूं मैं, है ना। तो ऐसे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे के क्या होता है, ट्रांसफर होते हैं। और यहाँ पे बैटरी के अंदर क्या होता है बेटा, एक केमिकल होता है। बैटरी में क्या होता है, केमिकल्स होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन फ्लो को अलाउ करते हैं, और दैट इज द रीजन कि हमारे पास में electricity फ्लो होती है। तो electricity जब भी फ्लो हो रही होती है तो कुछ ऐसा सिनेरियो होता है, अगर आप लोग ध्यान से देखो तो बेटा कुछ ऐसा सिनेरियो, अरे मैंने लगता है इलेक्ट कुछ गड़बड़ कर दी क्या यार, <clears throat> पता नहीं हमारा जो रिमोट है अचानक से चलना बंद हो गया, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो, तो हम बात कर रहे थे कि कैसे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं। तो हमने क्या किया, एक सर्किट बनाया। सर्किट में मैंने मान लो ये बल्ब लगाया। बल्ब आपको पता है कि जलेगा जब मैं यहाँ पे स्विच को ऑन करूंगी। ये मान लीजिए हमारा स्विच है, स्विच को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये कनेक्टेड वायर से, दो कनेक्टेड वायर है और ये बल्ब है। तो जैसे मैंने वायर कनेक्ट किया, आपको बता देती हूँ, जब भी आप स्विच ऑन करोगे तभी electricity फ्लो होती है। करंट कभी भी ओपन सर्किट में फ्लो नहीं होती। ओपन सर्किट का मतलब क्या होता है, आ, इसको ऐसा समझो आप कि जैसे मान लो नदी फ्लो हो रही है, नदी फ्लो हो रही है, पानी इसमें जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, आपने रोक दिया बीच में, आपने बंद कर दिया, आपने बांध बना दिया और बांध के पूरे पूरे जो, जो, जो वो होता है ना बेटा, उसको गेट होता है, एकदम बंद कर दिया, तो क्या आगे पानी जा पाएगा? तुम्हारे पास नदी बह रही थी, तुमने पानी को रोक दिया, एकदम बिल्कुल रोक दिया, तो क्या पानी आगे जा पाएगा? नहीं, पानी आगे नहीं जाएगा क्योंकि हमने पानी को रोक दिया। सेम चीज, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे थे, हमने फ्लो को रोक दिया। इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने के लिए मीडियम चाहिए होता है। बहुत सबसे सिंपल लॉजिक बता रही हूँ मैं आपको। इलेक्ट्रॉन फ्लो होने के लिए एक कंडक्टर मीडियम चाहिए होता है, अगर नहीं है तो फ्लो नहीं होगा। तो जो एयर होती है वो कंडक्टर नहीं होती। एयर बहुत बेकार इंसुलेटर है, या फिर बोल सकते हो कि बहुत बेस्ट इंसुलेटर होता है। हम पढ़ेंगे इसके बारे में, डोंट वरी अबाउट इट। तो होता क्या है कि जब आपके पास में एक सर्किट होता है ना, तो सर्किट जनरली क्या होता है, वायर होते हैं। वायर क्या होता है, कंडक्टर्स होते हैं। कंडक्टर्स वो चीजें होती है जो कि इलेक्ट्रॉन फ्लो अलाउ करती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर मेटल है और मेटल इलेक्ट्रॉन्स को फ्री रखते हैं ना। आपको पता है कि मेटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन डोनेशन की बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है, जबकि नॉन मेटल्स इलेक्ट्रॉन चुरा लेती है। तो जो भी आपके पास में करंट का फ्लो हो रहा होता है तो वहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो नोटिस करने वाली ये होती है कि हमारे पास में फ्री इलेक्ट्रॉन्स का होना अलाउ होना जरूरी है। फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगी तो आपके पास करंट फ्लो होगी क्या? नहीं। तो यही एक फंडा होता है आपके पास में। अगर मैं जानूं, सबसे पहले आपको बता देती हूँ कि हमारे पास में यार कंडक्टर्स क्या है, इसके बारे में हम लोग बात कर देते हैं और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो, तो बेसिकली हम बात करते हैं what the conductors are. Conductor क्या है पहले बात कर लेते हैं। तो conductors are material that permits electrons to flow freely from particle to particle. बहुत सिंपल लॉजिक है। अभी तुमको इमेज दिखाई तो इमेज क्या होता है बेटा, बेसिकली कंडक्टर जो होते हैं वो एक टाइप की मेटल्स होती है। जितनी भी मेटल्स होती है उन्हें हम कंडक्टर बोलते हैं। कंडक्टर के अंदर क्या होता है, जो बेटा एटम्स होते हैं, जैसे मान लो तुम्हारे जो एटम्स हैं वहां पे इलेक्ट्रॉन्स फ्रीली मूव कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। मान लो तुमने यहाँ पे बैटरी का नेगेटिव, यहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव लगाया है, सॉरी मैंने उल्टा लगा दिया, ओके। चलो अब बहुत ही फंडामेंटल चीज दिखाती हूँ तुमको। तुम्हारे पास में मेटल है, ये मेटल तुम्हारी फेवरेट मेटल कॉपर ले लेता है ना। कॉपर वायर सबके घर में प्रेजेंट है। किसी ने ऑक्सीजन का, सल्फर का, फास्फोरस का वायर देखा है क्या? किसी ने फास्फोरस का, किसी ने सल्फर का वायर देखा है क्या? किसी ने नहीं देखा। इवन हवा में भी क्या इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं, हमको करंट तो नहीं लगता। तुमको पता है इतने सारे बिजली के तार जो है हमारे इंडिया में खुले रहते हैं, क्या हमें करंट पहुंचता है बिना छुए? नहीं। क्यों? क्योंकि air is not a good conductor, है ना। वो बहुत बेकार कंडक्टर होती है, वो बहुत बेकार कंडक्टर यानी कि वो इंसुलेटर है, जो कंडक्ट नहीं कर सकता वो इंसुलेटर है।
तो कंडक्टर क्या है basically? Conductor is nothing but basically वो क्या करते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स या इलेक्ट्रॉन्स इजीली उसमें मूव कर सकते हैं। सबको पता है कि मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन छोड़ने की टेंडेंसी होती है, होती है ना, इलेक्ट्रॉन छोड़ सकते हैं, यू यू छोड़ देंगे वो इलेक्ट्रॉन्स को। तो आपके पास में मान लीजिए कोई मेटल है, मेटल के अंदर क्या किया आप लोगों ने, यहाँ पे बैटरी लगाई। बैटरी क्या करती है, बैटरी फोर्स करती है इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट को। ये क्या बेटा, ये बैटरी है, बैटरी फोर्स करती है इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट को। तो यहाँ पे क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन जो है वो इस तरफ से चलना चालू करेंगे और पॉजिटिव सिरे की तरफ, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ दौड़ते भागते चले आएँगे। और आपको पता है किस स्पीड से आते हैं ये इलेक्ट्रॉन्स, कि, किस स्पीड से आते हैं, लगभग लाइट की स्पीड से आते हैं। इतना खतरनाक इलेक्ट्रिक फोर्स जनरेट होता है यहाँ पे, सोच लो ऐसी फील्ड जनरेट होती है, फट फट फट। मुझे खुद बताओ, मुझे बताओ, तुम स्विच ऑन करते हो क्या आराम, ऐसा तो नहीं है कि आराम आराम से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, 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 और पांच मिनट बाद लाइट बल्ब चालू हुआ, ऐसा होता है क्या? नहीं। तुमने स्विच ऑन किया, फटाक से बल्ब जल जाता है। क्यों? क्योंकि जो मूवमेंट होता है ना यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का बेटा, वो बिल्कुल स्पीड ऑफ लाइट के साथ में होता है। यस, यहाँ पे ये मूवमेंट भी स्पीड ऑफ लाइट के साथ में अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है। तो ये अप्रोक्सीमेटली इक्वल लेवल से भागते हैं फटाफट इलेक्ट्रॉन, और ये इतना खतरनाक फोर्स होता है कि इलेक्ट्रॉन भागे दौड़े पहुंच जाते हैं पॉजिटिव टर्मिनल पे, यानी कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल, टर्मिनल के ऊपर ये दौड़ते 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 इकट्ठा होते हैं। और यहाँ पे केमिकल्स होते हैं, बैटरी के अंदर कुछ नहीं होते, केमिकल्स होते हैं जो कि आयंस के फ्लो को अलाउ करते हैं, और इस तरीके से यहाँ पे पूरी की पूरी electricity फ्लो होती है। तो दीज आर कंडक्टर्स। कंडक्टर्स क्या है, ये इनके पास में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ सकते हैं। याद रखना, जो भी एटम्स या जो भी एलिमेंट अपने इलेक्ट्रॉन्स को फ्रीली मूव कर सकते हैं वो हमारे पास कंडक्टर है। बट उल्टा देखो, नॉन मेटल्स, जितनी भी नॉन मेटल्स होती है, तुम ऑक्सीजन को उठा लो, तुम सल्फर उठा लो, तुम नाइट्रोजन उठा लो, क्या ये गुड कंडक्टर है? नहीं, हवा में कभी भी electricity फ्लो नहीं होती है ना। तो रीजन है उसके पीछे, हमको electricity फ्लो करने के लिए फ्री इलेक्ट्रॉन चाहिए। भाई ये तो इलेक्ट्रॉन चुरा लेते हैं और अपने पास जकड़ के रख लेते हैं, छोड़ते नहीं है ये इलेक्ट्रॉन्स को, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ते नहीं, जकड़ देते हैं, तो कहां से इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे? तो नॉन मेटल्स होती है बैड कंडक्टर यानी कि इंसुलेटर। तो आपके पास में जो इंसुलेटर्स हैं वो क्या होते हैं, वो सब्सटेंस होते हैं जो कि electricity को फ्लो होने में हेल्प नहीं करते। गॉट इट? ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं हमारे पास में कि insulators are those substance through which electricity cannot flow, are called insulator. For example, for example glass, rubber, air, है ना। एग्जाम्पल्स क्या तुम्हारे पास में? ग्लास, रबर, एयर, Oxygen, nitrogen, sulphur, etc. Same चीज तुम्हारे पास में कंडक्टर्स क्या है, for example copper, silver, gold, और बताओ और किसमें, क्या लोहे में फ्लो होता है? यस, लोहे में भी फ्लो होता है। क्या तुम्हारे पास जिंक में फ्लो होता है? यस, क्योंकि मेटल्स है यार, इनमें तो फ्लो होता ही है। इवन ग्रेफाइट, ग्रेफाइट में electricity फ्लो होती है, बिल्कुल होती है, ग्रेफाइट इज गुड कंडक्टर, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास में कुछ एग्जाम्पल्स है कंडक्टर के। अब बात करते हैं तुम्हारे पास में एक ऐसे भी चीज होती है, कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में ना एक सब्सटेंसेस होता है जिनका नाम होता है सेमीकंडक्टर। ये ना घर वाले होते हैं ना बाहर वाले, ये बीच वाले होते हैं, ये बिल्कुल बीच वाले होते हैं, ना ये घर के है ना बाहर के है, ना घर के ना घाट के। तो क्या है ये? ये होता है सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है आज के टाइम, आज के टाइम पर। आज हम पावर कंजप्शन की बात करते हैं, ये सब क्या है हम बात करेंगे आगे। पावर कंजप्शन का मतलब होता है कम से कम electricity में या कम से कम हम वैल्यू में ज्यादा से ज्यादा इफिशियंसी कर सके। दैट मीन्स, अ, ऐसा समझो कि दस रुपए में हमको पूरा घर चलाना है, that is your power consumption. यानी कम से कम वैल्यू में, कम से कम electricity में या कम से कम इलेक्ट्रिक एनर्जी में हम ज्यादा से ज्यादा काम करना चाहते हैं, that is your power consumption. तो वहां पे यूज करते हैं हम लोग सेमीकंडक्टर्स का। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री जैसे जैसे टाइम बढ़ते चला जा रहा है वैसे वैसे बहुत ज्यादा वास्ट हो चुकी है। सेमीकंडक्टर्स ऐसे मटेरियल होते हैं जो कि लाई करते हैं बिटवीन इंसुलेटर्स एंड कंडक्टर्स, यानी कि अगर तुम चाहो तो इनका यूज एज अ इंसुलेटर कर सकते हो एंड एज अ कंडक्टर भी कर सकते हो। दैट इज द सबसे बिग प्रॉपर्टी है इनकी। तुम इंसु, तुम्हारे पास में जो भी तुम्हारे सेमीकंडक्टर्स होते हैं बच्चा, इनको तुम बहुत बेहतरीन कंडक्टर बना सकते हो। इनके पास में तुम इतने सारे, थोड़ी सी डोपिंग करनी पड़ती है, यानी कि थोड़ा सा मिलावट करनी पड़ती है इनके अंदर। मिलावट करोगे तो यू यू इतने सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स इनके पास हो जाते हैं जो कि बेटर देन मेटल्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इनका यूज किया जाता है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री बहुत बड़ी है। आप लोगों ने ऐसी आईसी देखी होगी, इसे हम लोग बोलते हैं आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट। तो ये आईसी है और इसके अंदर जो भी मटेरियल प्रयोग में लाया जाता है that is basically nothing but semiconductors होते हैं, लाइक सिलिकॉन, जर्मेनियम, है ना। सिलिकॉन जर्मेनियम बहुत ज्यादा बड़ी, अभी बता दो आपको, अभी जितने भी आप लोग मोबाइल फोन, एलईडी नाम सुन रहे होगे आप, एलसीडी, एलईडी, आपकी एलईडी टीवी के नाम सुनते हो आप लोग, तो ये है क्या? ये basically nothing but semiconductor devices होती है। और सेमीकंडक्टर डिवाइसेस जो होती है वो बहुत छोटी सी, आप खुद देखो, एक जो आपके घर में एलईडी बल्ब होते हैं, ठीक है, वो बहुत कम पावर में चल जाते हैं, आपको पता सब बिल नहीं आते हैं ना, उससे यूनिट नहीं बढ़ती। रीजन है उसके पीछे क्योंकि बहुत कम पावर में यूज होते हैं और ज्यादा लाइट भी देते हैं। दैट इज द रीजन कि उनका यूज किया जाता है। तो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री बहुत बड़ी फैल रही है, इसके बारे में हम लोग करते हैं बात, ठीक है। तो हमारे पास में तीन टाइप के क्या होते हैं बेटा, क-, हमारे पास मटेरियल होता है, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर। अब बात करते हैं वापस से तुम्हारे पास में कि तुम्हारी जो करंट होती है वो कैसे फ्लो हो रही, तुम लोग देखो तुम्हारे पास में। तो हमारे पास में कोई कंडक्टर वायर है, कोई भी कंडक्टर वायर है, उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। तुमने क्या लगाया, बैटरी का पॉजिटिव लगाया, एक तरफ लगाया तुमने बैटरी का नेगेटिव, और यहाँ पे क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो गए। तुम देखो यहाँ पे कि ये देखो यहाँ पे गया, ये देखो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे गया, फिर यहाँ पे गया, फिर यहाँ पे गया, फिर यहाँ पे गया। तो इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, बस कुछ नहीं हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। एक, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम को अपना, सॉरी, एक एटम अपना इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम को ट्रांसफर कर रहा है, जस्ट बिकॉज हमने वहां पे एक बैटरी लगाया। बैटरी क्या करती है, एक फोर्स अप्लाई करती है जो कि इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने के लिए मजबूर कर देता है, ठीक है। जैसे कि अभी तुमने सुना होगा, जैसे कि तुम सब लोगों ने अभी सुना होगा कि जो अंबानी जी है, सॉरी अंबानी का नाम ले रही हूँ, अडानी जी जो है, अ, उन्होंने धारावी करके ना एक स्लम एरिया है मुंबई में, तो उनको कंस्ट्रक्ट करने का, अ, परमिशन लिया है, यानी कि रीडेवलपमेंट बोलते हैं। रीडेवलपमेंट, अ, रीडेवलपमेंट का मतलब है कि वहां पे उस स्लम वाले इलाके को हटा करके वो बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनाएंगे और फिर रेंट पेंट पे जो भी चीज है वो करेंगे, ठीक है। तो वो स्लम वाले लोगों को पैसा देके खरीद लेंगे वो जमीन को और फिर वहां पे वो डेवलपमेंट करेंगे। तो क्या है, पैसा एक फोर्स है। तो अडानी ने क्या किया, अडानी के पास पैसा है, पैसा मतलब कि आज के टाइम पर पावर, तो पावर है उसके पास में, तो उसने पावर है तो फोर्स है उसके पास में, उसने फोर्स लगाया उन स्लम वाले इलाकों को, बोलता है कि यार ठीक है हम इसको रीडेवलपमेंट करेंगे, आपको हम पैसा देंगे और अब आप वहां से हट जाइए, अब हम यहाँ पे हमारी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स खड़ी करेंगे। तो स्लम वाले लोग वो जो है पैसा उसको एक्सेप्ट करके क्या करेंगे, वो पैसे को एक्सेप्ट करके वो अपने, अ, एरिया को छोड़ करके चले जाएंगे, कहीं और बस जाएंगे और वहां पे फिर रीडे-, रीडेवलपमेंट होगा। तो ये होता है बेटा फोर्स। तो सेम फोर्स हमारे पास में यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लगाया जा रहा है। बैटरी बोलती है कि पॉजिटिव सिरा मैं हूं, मैं पॉजिटिव हूं, मेरे पास में इलेक्ट्रॉन कम है, एक फोर्स मैं अप्लाई करूंगा तो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो है झक मार के मेरे पास में आएंगे। फिर सेम चीज आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जब हमने पॉजिटिव लगाया, इलेक्ट्रॉन जो है फ्लो होते हैं और करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के फ्लो के अपोजिट डायरेक्शन में होती है, यानी अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं तो करंट हमारी इस डायरेक्शन में फ्लो होगी। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं व्हाट इज एम्पियर। तो मैंने आपको कहा था कि basically current is nothing but current is I is equals to Q by T, यानी कि Rate of moving charge per unit time, ठीक है। तो ये हमारे पास में क्या होता है, ये आपके पास में करंट है। तो हमारे पास में बोला है कि एम्पियर को डिफाइन करो। तो गाइस एक बात बताओ, क्या हम Q को कुलाम के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो यहाँ पर अगर आप वन एम्पियर को डिफाइन करना चाहते हो तो आपको सिंपल सी बात है, चार्ज को कुलाम के पूरे के पूरे यूनिट में चेंज करना पड़ेगा, आपको पूरी यूनिट कन्वर्ट करनी पड़ेगी। तो एक एम्पियर को आप ऐसा लिख सकते हो क्या, one Q by one into T, और क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, one C by one T, sorry one second लिख सकते हैं क्या, बताओ जल्दी जल्दी। जहां पर सबको पता है कि चार्ज का जो एसआई यूनिट होता है वो क्या है मेरे बच्चा, कुलाम होता है। टाइम का क्या होता है, टाइम का सेकेंड होता है, इसमें किसी को शक नहीं। तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, तो हम एक एम्पियर को लिख सकते हैं one C divided by one second. तो basically one ampere is what, one ampere is constituted by the flow of one coulomb of charges per second या पर यूनिट सेकेंड, है ना। पर यूनिट सेकेंड कर लो, पर सेकेंड कर लो, एक ही बात है। यहाँ पे यूनिट लगा देना जिनको परेशानी होती है। यानी कि एक सेकेंड में यदि कहीं पर किसी कंडक्टर वायर के, ऐसा समझो इसको कि किसी कंडक्टर वायर के ऊपर या बैटरी लगाने पर यदि मान लीजिए कि एक एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, that means कि एक सेकंड में एक कुलाम चार्जेस जो है वो फ्लो करे होंगे एक एंड से दूसरे एंड तक। यदि किसी कंडक्टर वायर में बैटरी लगा दी जाए और वहां पर एक एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, that means कि एक सेकंड में कितने कुलाम चार्जेस, एक कुलाम चार्जेस फ्लो हो रहे हैं और इसे हम लोग एक एम्पियर कहते हैं। ठीक है, इस तरीके से आप और भी डेफिनेशंस को क्रिएट कर सकते हो। अब बात करते हैं डिफरेंट यूनिट्स ऑफ करंट। तो there are different types of unit, like तुम जैसे कि मैंने आपको बोला एक एम्पियर करंट, तो कई बार क्या होता है एक एम्पियर करंट जो होता है बहुत बड़ा वैल्यू भी हो जाता है। तो करंट को कई जगह पे बहुत छोटे-छोटे वैल्यूज में भी लिखा जाता है, जैसे कि ten to the power minus three ampere, ठीक है, ten to the power minus six ampere. तो ये भी एक टाइप का आप कह सकते हो करंट के क्या होते हैं, यूनिट्स होते हैं, जिनको हम मिली एंड माइक्रोमीटर्स कहते हैं, sorry milli and, uh, milli ampere and micro ampere कहते हैं। ठीक है, बरोबर। तो आपके पास में इसको क्या बोलोगे आप लोग, milli ampere and micro ampere. तो मिली एम्पियर माइक्रो एम्पियर आपके पास में दूसरा यूनिट होता है। अब बात करते हैं आप कितने करंट किसी सर्किट में फ्लो हो रही है, कैसे मेजरमेंट करोगे? तो किसी भी सर्किट में कितनी करंट फ्लो हो रही है उसको मेजर करने के लिए हम लोग एक इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, इसका नाम होता है अमीटर। अमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि किसी सर्किट में कितनी करंट फ्लो हो रही है उसको मेजर करता है, और ये हमेशा सीरीज में लगाया जाता है। सीरीज का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास में एक सर्किट है, मान लीजिए आपके पास में एक सर्किट है जहां पे मैंने तीन क्या किया, मैंने यहाँ पे एक पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट मेरे पास में बी है, यहाँ पे क्या हो रहा है वो तीन ब्रांचेस में टूट गया। आप सब देख सकते हो कि पॉइंट ए पे ये तीन ब्रांचेस में टूट चुका है और यहाँ पर अब करंट का वैल्यू जो है वो डिवाइड हो जाएगा। अब सोचो तुम लोग कि यहाँ से बैटरी का पॉजिटिव सिरा है, यहाँ पर नेगेटिव सिरा है, अब पानी को फ्लो करवा रहे हो तुम। तुम सब लोग सोचो कि तुम्हारे पास पानी है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, और तुमको तीन रास्ते दिखे, तो तुमको पता है कि पानी यहाँ भी जाएगा, पानी यहाँ भी जाएगा, पानी यहाँ भी जाएगा, यानी पानी क्या हो रहा है, पानी फ्लो आउट हो जा रहा है। अरे एम आई राइट और नॉट? सही बोल रही हूँ कि मैं झूठ बोल रही हूँ, बता जल्दी से कि पानी तुम्हारा बह जा रहा है तीन जगह पे, तीन डायरेक्शन में। क्यों? क्योंकि पानी इज लाइक करंट। तो करंट जब किसी भी पॉइंट पे ऐसे डिवाइड होती है तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, वो फैल जाती है। तो दैट इज द रीजन कि इसे हमेशा, अगर तुमको मैंने बोला कि ये पहला वायर है, ये दूसरा वायर है और ये तीसरा वायर है, और मैंने तुमसे पूछा कि चलो बताओ कि पहले वायर में करंट कितना फ्लो हो रहा, तो हमेशा तुम्हें पहले वायर में ही एमीटर लगाना पड़ेगा। एमीटर को गोले के अंदर ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और अगर मैंने बोला कि चलो बताओ मुझे कि ये जो ये वाला जो आपके पूरा सर्किट है, अगर मैंने आपसे पूछा पूरे सर्किट में कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो आपको यहाँ पे कहीं वायर को तोड़कर एमीटर लगाना पड़ेगा। तो इसे हमेशा सीरीज में लगाया जाता है, यानी कि जिस तार में, जिस भी तार में आपको करंट की वैल्यू निकालनी है, उस तार को बीच में से काटो, एमीटर के दो सिरे को पकड़ो और उसको चिपका दो, आपको करंट मिल जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, चाहे आप किसी भी सर्किट में देखो, करंट को हमेशा जिस सर्किट में मापना है उसमें सीरीज में ही लगाया जाता है। डेमोन्स्ट्रेशन देखो आप लोग यहाँ पर, तो ये मेरे पास में कोई लैंप है, ये बैटरी है, एमीटर को हमेशा जिस तार में, यानी मान लो कि हमको इस पूरे के पूरे सर्किट में करंट मेजर करनी है, तो हमेशा हमें सीरीज में लगाना पड़ेगा। इसे हम लोग बोलते हैं सीरीज, यानी कि एक के बाद एक। और पैरेलल क्या होता है, दिस इज पैरेलल, एक के नीचे एक, एक के नीचे एक। तो पैरेलल मतलब समझ रहे हो ना कि समांतर है, एक दूसरे के कैसे होता है बेटा, ये दोनों टच नहीं कर रहे। तुम देखो यहाँ पे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी पे तुम्हारे पास में डिफरेंट डिफरेंट क्या है, तुम्हारे पॉइंट्स आ रहे हैं, तीन अलग अलग वायर है जो कि एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आपके पास में एक छोटे से क्वेश्चन की। क्वेश्चन है, a current of 0.3 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 5 minute. Find the amount of electric charge that flows through a circuit. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्या लिखूंगे? We know that I is equals to Q by T. हमसे पूछा है number of amount of charge, यानी हमें Q का वैल्यू फाइंड आउट करना है। हमें Q का वैल्यू फाइंड आउट करना है, यानी कि हमें I मल्टीप्लाई बाय T करना पड़ेगा। यस, तो जरा सॉल्व करो और आंसर लेकर आओ, इसका कितना होगा। I का वैल्यू गिवन है 0.3 एंड फॉर 5 मिनट, मल्टीप्लाई कीजिए एंड आंसर लेकर आइए इन खुला। फटाफट कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। एक और क्वेश्चन है आपके सामने, आपके पास में तीन डिफरेंट डिफरेंट सर्किट है जिसमें एमीटर लगा हुआ है। आप सब लोग देख सकते हो हमारे पास में तीन डिफरेंट डिफरेंट सर्किट है जिसमें एमीटर लगा हुआ है। क्वेश्चन है हमारे पास में, a cell, a resistor and a key and an ammeter are arranged as shown in the circuit diagram of figure. The current recorded in the ammeter will be. कहने का मतलब ये है कि ये तीन सर्किट है जिसमें आपको बता देती हूँ। दिस की मतलब कि ये स्विच है। की मतलब क्या है, जो स्विच बटन होता है, जैसे कि तुम्हारे घर में जो स्विच बटन होता है जिससे तुम, अ, लाइट चालू बंद करते हो, दैट स्विच बटन। ये एक नया चीज है जो आप लोग पढ़ोगे आगे, तो इस पर फोकस मत ही करो, तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर ये आर है तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा। तीनों सर्किट में आप एमीटर कहाँ कहाँ लगा रहे हो, तो उससे बोल रहा है कि एमीटर में करंट की वैल्यू कितनी आएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैंने बोला कि ये मेरे पास बैटरी है और इससे मुझे 3 एम्पियर की करंट मिल रही है, तो मुझे बताओ कि क्या सर्किट 1, सर्किट 2, सर्किट 3 में 3 एम्पियर की ही करंट शो कराएगा अमीटर या कुछ और? फटाफट कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए। चलो, तो जिसको इसका आंसर पता है वेल डन, जिसको नहीं पता उसको बता देती हूँ कि भाई हमने क्या सीखा है कि एमीटर जिस सर्किट में हमें करंट मापना है उसमें हमें करंट का वैल्यू शो करेगा। So of course this ammeter यहाँ पर, यहाँ पर या यहाँ पर आप कहीं पर भी लगाओ, अगर 3 एम्पियर की करंट इस सर्किट में फ्लो हो रही है तो वो 3 एम्पियर की बाकी जगह भी शो करेगा। दैट्स इट। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, मतलब अगली चीज की। अब बात करते हैं हमारे पास में, मैंने कहा था कि which material can conduct current, तो मैंने आपको पहले बता दिया कि what are the insulators and what are the conductor. तो कंडक्टर वायर जो होते हैं बेटा वो सिंपली करंट को फ्लो करने के लिए अलाउ करते हैं, जो इंसुलेटर होते हैं वो करंट को ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आपके पास में, ये सब पढ़ा चुकी हूं मैं, एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन जो कि आप लोगों से पूछा गया था। आप सबके पास में क्वेश्चन था कि, अ, when electric current is passed, electron moves from.
High potential to low potential, low potential to high potential, in the direction of the current, against the direction of current. ये काफी पहले पोल किया गया था और मैंने खैर पीपीटी बहुत पहले मतलब बाद में बना ली थी, तो मैंने इसको क्वेश्चन को देखा और देखने के बाद मुझे फील हुआ कि हमारे बच्चे बहुत गलत कर रहे हैं। तुम देखो यहाँ पे नंबर ऑफ वोट्स कितने, नंबर ऑफ वोट्स 6000 प्लस है। और मैं बताती हूँ कि अभी ये बहुत पहले का स्क्रीनशॉट है, मैंने उस टाइम पे लिया था क्योंकि मुझे याद आया था कि बच्चे गलत कर रहे हैं, दैट इज द रीजन मैंने इसको लिया था। और फिर बाद में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने फिर से वोट किया था, तो यहाँ जो 83% है वो समथिंग 90% से ज्यादा हो चुका था। यानी कि आप देख सकते हो सही आंसर है low potential to high potential. Student जो है वो टिक मार्क कर रहे थे हाई टू लो पोटेंशियल। अब इस पे हम लोग चर्चा करेंगे what the difference is that, क्यों गलत हुआ आपका उत्तर। यानी कि हमें प्राउडली पता था कि हम सही है, हमें करंट के पूरे के पूरे लॉजिक पता है, हम गलत कर ही नहीं सकते, लेकिन ये तो गलत हो गया, ये तो हमारे लिए बहुत ही बेकार चीज हुई भाई, हुई कि नहीं हुई, है ना? हाँ जी, तो बताओ फिर इस पे बात करते हैं। तो basically what the electric potential and potential differences, basically मैंने देखा बहुत सारा प्रॉब्लम आप लोगों को हो रहा है और इसी पे हम लोग क्या करेंगे, चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए तो let's start with electric potential electric difference. अब बेसिकली होता क्या है, मैंने तुमको बताया कि सेल क्या करती है, फोर्स लगाती है ना, एक फोर्स लगाती है ताकि इलेक्ट्रॉन से भाई जाओ मूव करो, आगे बढ़ो। तो सेम चीज है तुम्हारे पास में यहाँ पर भी कि जब हमारे पास में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को समझना है हमें, तो तुम ऐसे समझो कि जब तुम्हारे पास एक ऐसा फोर्स लग रहा है जो इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने में वर्क कर रहा है। क्या बोला मैंने, तुम्हारे पास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक ऐसा फोर्स है जो क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने में वर्क कर रहा है, वही तुम्हारा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है। और जब इलेक्ट्रॉन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाता है उसे हम पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। दैट्स इट, इतनी सी चीज है जो आपको समझनी पड़ेगी। तो तुम्हारे पास में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस होता क्या है, समझ लेते हैं। तो electrons in a conductor can move only if there is a difference of electric pressure called potential difference along the conductor. अब होता क्या है सब बताओ मुझे कि जो आंधी तूफान आते हैं वो कैसे आते हैं, एयर प्रेशर के डिफरेंस के कारण। सबको पता है कि जो हाई प्रेशर एरिया होता है वहां पे एयर डेंसिटी ज्यादा होती है, जहां पे लो प्रेशर एरिया होता है वहां पे एयर डेंसिटी कम होती है, यही होता है। तो एयर हमेशा high pressure to low pressure जाती है। सेम चीज, सेम चीज अगर तुम्हारे पास में वाटर टैंक है, सब लोग पानी की टंकी समझ लो, पानी की टंकी तुम्हारे पास दो है ना, दो पानी की टंकी अपन ने एक से दो टंकियां बना दी, ठीक है जी।
एक टंकी ये, एक टंकी ये, और यहाँ पर अगर टंकी दोनों फुल है और तुमने बीच में क्या कर दिया, पाइप लगा दिया, there is no difference between the level of तुम्हारे पास टंकी के पानी के अंदर। तो क्या होगा, अब यहाँ पे जो तुम्हारी टंकी का पानी है वो फ्लो नहीं करेगा। But when you created a level difference, है ना, जब तुम्हारे पास पानी की टंकी में तुमने एक लेवल जो है डिफरेंट कर दिया, एक में ज्यादा है एक में कम है, तो अब यहाँ पर जो है वाटर क्या करेगा, फ्लो करेगा। और यही चीज सेम किसमें होती है, तुम्हारे कंडक्टर में। कंडक्टर क्या हो सकते हैं, वायर हो सकते हैं, कुछ भी, कुछ भी। कंडक्टर मतलब कि वो सब चीज जिसके अंदर electricity जा सकती है, इलेक्ट्रॉन मूव कर सकते हैं, कंडक्टर कहलाते हैं। बात खत्म, इतना दिमाग पे जोर नहीं डालते। और कंडक्टर में electricity क्यों जाती है, क्यों फ्लो हो रही है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस होता है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या है भाई, तो potential difference is nothing but हमारे एक एंड और दूसरे एंड के बीच में हम जो बोल सकते हो कि इलेक्ट्रिक प्रेशर का जो डिफरेंस क्रिएट कर रहे हैं, that is your potential difference. यानी कि हम एक एंड से दूसरे एंड तक, यानी किसी कंडक्टर के एक एंड से दूसरे एंड तक ले जाने में जो काम कर रहे हैं, that is your potential difference between two points. अरे समझे कि नहीं, फटाफट बताओ, है ना। अब कहने का मतलब ये है कि तुम्हारे पास में तुम दिल्ली से मान लो ग्वालियर तक जा रहे हो, दिल्ली से ग्वालियर तक जा रहे हो बिकॉज तुम्हारे पास में कुछ नहीं है, तुम्हारे पास में एक रिवर है, रिवर फ्लो हो रहा है ना। रिवर क्यों फ्लो हो रहा है दिल्ली से ग्वालियर के बीच में? क्योंकि लेवल डाउन है। सुनना इस बात को, रिवर फ्लो करेगी क्योंकि दिल्ली से गुड़गांव के लिए लेवल थोड़ा डाउन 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 है, इसलिए फ्लो करेगी। बट अगर तुम्हारे पास लेवल हाई हुआ तो क्या होगा? मान लो ग्वालियर की तरफ लेवल हाई है, तो भाई अगर लेवल या तो इक्वल रहेगा तब भी फ्लो नहीं होगा, या तो हाई रहेगा तब भी फ्लो नहीं होगा। यानी कि लेवल बराबर है तब भी तुम्हारे पास रिवर फ्लो करेगी नहीं करेगी ना भाई। रिवर अगर तुम्हारे पास लेवल इक्वल रहा हर जगह तो यार रिवर को फ्लो करने के लिए ना वो पुश कहाँ से मिलेगा, है ना। तभी तुमने सुना होगा कि रिवर जो है हमेशा पहाड़ों से निकलती है, बेसिकली जनरली यही होता है। तो जनरली रिवर पहाड़ों से क्यों निकलती है? क्योंकि पहाड़ों से पानी गिरते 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 नीचे आता है, है ना, और फिर वो बह जाता है। तो सेम चीज है तुम्हारे पास में कि जब हम बात करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस की, पोटेंशियल डिफरेंस एक ऐसा प्रेशर लगाता है ना कंडक्टर के ऊपर कि तुमने भी देखा, तुमको मैंने यहाँ पे कहीं दिखाया था, ये देखो यहाँ पे दिखाया था मैंने, ये वाला, ये वाला कहाँ गया भाई, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ ये देखो मैंने यहाँ पर दिखाया था कि कैसे पोटेंशियल डिफरेंस जो है क्रिएट हुआ। एक तरफ पॉजिटिव पोटेंशियल डिफरेंस है, दूसरी तरफ नेगेटिव है। पॉजिटिव पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब होता है कि ये हाई वोल्टेज पर है, यानी कि आपके पास में पोटेंशियल डिफरेंस पे इसको हम लोग बोलते हैं कि हायर पोटेंशियल पर है, जबकि ये लोअर पोटेंशियल डिफरेंस पर होता है। अब हायर पोटेंशियल और लोअर पोटेंशियल का मतलब भी हम लोग समझेंगे, दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये भी समझेंगे। तो आपके पास में क्या होता है, जब इलेक्ट्रॉन लोअर पोटेंशियल पॉइंट से हायर पोटेंशियल पॉइंट तक जा रहा है, जब इलेक्ट्रॉन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जा रहा है तो क्या हो रहा है, कोई इलेक्ट्रिक फोर्स वर्क कर रहा है। क्या कर रहा है, एक वर्क फोर्स लग रही है वहां पे, एंड जो भी वर्क डन होगा फ्रॉम इस पॉइंट से वहां तक के, वही आपका क्या कहलाता है बच्चा, पोटेंशियल डिफरेंस है। तो आप देखो चार्जेस फ्लो हो रहे हैं ना, तो अगर मैं इसको थोड़ा उल्टा कर दूं, आप समझो इसको कि हमारे पास में जो पॉजिटिव चार्जेस है, अगर इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो हो रहा है तो पॉजिटिव चार्जेस उल्टी डायरेक्शन में फ्लो हो गए। और अगर आपको मैं समझाऊं तो पोटेंशियल डिफरेंस को जनरली हम पॉजिटिव चार्जेस के वे में लेते हैं। तो हाई पोटेंशियल पॉइंट से अगर लोअर पोटेंशियल पॉइंट तक आपके पास में चार्जेस फ्लो होते हैं, that is your potential. And वहां पे क्या हो रहा है तुम्हारे पास में, पोटेंशियल डिफरेंस के कारण चार्जेस फ्लो हो रहे हैं, सॉरी वो करंट होगी तुम्हारी, ठीक है। तो हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, समझते हैं इस चीज को और थोड़ा डिटेल के अंदर। तुम्हारे पास में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, मेरे ख्याल से यहाँ तक सबको पल्ले पड़ गया। अब एक चीज और है, पोटेंशियल डिफरेंस को जनरली हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा ऑफ वी से, बिकॉज वी क्या है, V nothing but potential between point A and point B. इसको तुम ऐसा भी लिख सकते हो, तुम्हारे पास में अगर मान लो एक कंडक्टिंग वायर है, ये कंडक्टिंग वायर है और तुमने इस कंडक्टिंग वायर पे यहाँ पे पॉइंट ए है, यहाँ पे बी है, तो इस पॉइंट पे वोल्टेज वी ए है, इस पॉइंट पे वोल्टेज वी बी है, चार्जेस फ्लो होने की डायरेक्शन ए टू बी है, तो यहाँ पे V A minus V B तुम लिख दोगे इसको। तो यहाँ पे तुम्हारे पास में delta V is nothing but point A और बी के बीच का डिफरेंस है, जो तुम्हारे पास में delta W divided by delta तुम्हारे पास क्यू से, यानी कि किसी चार्ज पार्टिकल को ए पॉइंट से बी तक ले जाने में जो भी वर्क डन हो रहा है वही पोटेंशियल डिफरेंस है, ठीक है। तो तुम्हारे पास में क्या होगा, यहाँ पे वर्क यानी कि तुम्हारा बोल सकते हो कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में किया गया वर्क, ठीक है। तो ये हो जाएगा delta W divided by Q. तो ऐसा भी आप इसको कर सकते हो, इसको आप W A minus W B भी लिख सकते हो। तो ये हमारे पास में कहलाता है पोटेंशियल डिफरेंस। इसका जो यूनिट होता है इसे हम लिखते हैं वोल्ट। वोल्ट क्यों? क्योंकि एक साइंटिस्ट थे वोल्टा नाम के, अलेक्जेंड्रो वोल्टा, तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने इसको बताया था, समझाया था, इसीलिए उनके नाम पे हमने वोल्ट लगा दिया, ठीक है। चलो आप समझते हैं कि this is the potential may be produced by a battery consisting of one or more electric cells. The chemical action within the cell generates the potential difference across the terminal of the cell even when no current is drawn from it, front, in, in, from it. होता क्या है तुम्हारे पास में, जैसे मान लो कि मैंने बात करी बैटरी, तो मुझे एक बात बताओ, बैटरी अगर तुम्हारे पास ओनली बैटरी है, सिर्फ बैटरी है और कुछ नहीं है, सिर्फ बैटरी है और कुछ नहीं है, तो क्या वहां पे करंट फ्लो होगी? नहीं। अनटिल एंड अनलेस आप ये वाले पॉइंट को और ये वाले पॉइंट को नहीं जोड़ते हो, आपके जो चार्जेस है वो नहीं फ्लो होंगे। बहुत सिंपल लॉजिक है, चार्जेस फ्लो हो गए क्या? नहीं। तो पॉजिटिव चार्जेस यहां से फ्लो होंगे ही नहीं।
तो कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे क्या होता है बेटा कि जब तुम्हारे पास में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है तो यहाँ पे नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्जेस ज्यादा होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन कैसे है, कम है। जबकि इस तरफ क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स बहुत सारे, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पार्टिकल्स बहुत ज्यादा, यानी नेगेटिव चार्ज ज्यादा होता है। तो आप देख सकते हो इलेक्ट्रिक सेल के बीच में जो भी केमिकल्स होते हैं वो एक बैरियर क्रिएट करते हैं, जिसके अंदर एक तरफ पूरे पॉजिटिव चार्जेस, दूसरी तरफ नेगेटिव चार्जेस। तो आप खुद देखो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। तो जैसे ही किसी कंडक्टर वायर से दोनों पॉइंट्स को जोड़े जाते हैं तो कंडक्टर वायर में क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, अब मूव करेंगे। तो मूव कहाँ करेंगे बेटा, इस तरीके से वो मूव करेंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है वो वहां कहाँ पे जाएंगे, जहां पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, यानी कि पॉजिटिव सिरे पे। तो पॉजिटिव सिरे का मतलब क्या है कि ये हायर पोटेंशियल पर है, है ना, ये कैसा है, हायर पोटेंशियल पर है, और ये कैसा है, लोअर पोटेंशियल पे है। यानी इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो कर रहे हैं, electron lower to higher potential पर जा रहे हैं। This is the basic difference जो कि हर कोई बच्चा जो है कंफ्यूजिया जाता है और गलत, गलती कर देता है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर तुम्हारे पास में तुम बैटरी नहीं लगाओगे तो तुम्हें पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा क्या, नहीं मिलेगा। और तुम खुद देखो, सिंपल कॉपर वायर के अंदर नॉर्मली छोड़ दो तुम, करंट फ्लो होता है नहीं, कब तक फ्लो नहीं होगा, जब तक तुम पोटेंशियल डिफरेंस कुछ प्रेशर नहीं डाल रहे हो उसके ऊपर। वरना तुम्हारे पास दो टंकियां रखी थी, तुम्हारे पास दो पानी की टंकी रखी हुई है, है ना, और पानी की टंकी में अगर तुम पाइप जोड़ोगे ही नहीं, तुम कुछ कनेक्शन नहीं करोगे, तो पानी कहाँ से फ्लो होगा भाई, हवा में थोड़ी हो जाएगा, है ना। तो that is the main difference. अब बात करते हैं आपके पास में पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोग लिख सकते हैं कि किन्हीं भी दो पॉइंट के पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चा, generally V is equals to W by Q से भी रिप्रेजेंट करते हैं। Q क्या है आपके पास में, टोटल चार्ज जिसके ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, और वो आपका क्या हो जाएगा, वोल्टेज, वोल्ट हो जाएगा। तो इसको हम लोग V से क्यों रिप्रेजेंट करते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस को P से करना चाहिए, ऐसा नहीं होता। V फॉर वोल्टेज, जिसके बारे में आप हमेशा बोलते हो, हमारे घर में वोल्टेज अप एंड डाउन होते रहता है, वही वाला वोल्टेज है ये, ठीक है। बट याद रखना हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट करंट पढ़ रहे हैं, एक चीज और सम-, समझ लेना, ठीक है। चलो, तो ये आपके पास में आपका ओवरऑल पॉइंट था पोटेंशियल का। अब यहाँ पे एक चीज जो मुझे आपको बताना है, that is V for volts. अब कई बार बोलते हैं कि यार ये जो V है इसको डिफाइन करो, एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा आता है, what is V, can you define 1 volt, can you define it, yes और नो। अरे अभी तो, अभी तो एम्पियर किया था ना जी, एम्पियर को कर देंगे वैसा कि वैसा, सेम चीज है। क्या करोगे, क्या करोगे, ट्रिक क्या होगी इसकी? तो electricity का सबसे पहला फंडामेंटल चीज कि 1 volt is equals to 1 W divided by 1 Q, या W का यूनिट क्या होता है, W मतलब कि वर्क, वर्क का क्या होता है, जूल यूनिट होता है, एंड Q का क्या होगा, कुलाम। कहने का मतलब क्या है, अगर किसी कंडक्टर वायर में पहला लाइन तो यही होना चाहिए, बिना कंडक्टर के कहाँ से फ्लो कर दूंगे भाई। तो हमको किसकी नीड होती है, किसी कंडक्टर की नीड है। तो अगर किसी कंडक्टर में एक कूलम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में इफ एक जूल का कार्य यानी एक जूल का वर्क किया जा रहा है, दैट मीन्स वो एक वोल्ट के इक्विवेलेंट है। डेफिनेशन समझ रहे हो? तुम्हारे पास में कोई कंडक्टर वायर है, ये कंडक्टर वायर है, पॉइंट ए है, पॉइंट बी है। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि इसके एक सिरे पर एक कूलम का चार्ज है टोटल, ये तुम्हारे पास में एक कूलम का टोटल चार्ज है। इस चार्ज को पॉइंट ए से बी तक ले जाने में अगर तुम लोग एक जूल का, जूल क्या है, यूनिट है वर्क की, तो अगर तुम एक जूल का कार्य कर रहे हो, एक जूल का काम कर रहे हो, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, this is equivalent to one volt. यानी ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, एक वोल्ट के इक्वल है। गॉट इट इस चीज को? कहने का मतलब जो तुम लोग तुम्हारे, अ, सर्किट के अंदर सीखा होगा, सुना होगा तुम लोगों ने कि नाइन वोल्ट की बैटरी लगाई है, सीखा तुमने कहीं कि यस हमने नाइन वोल्ट की बैटरी लगाई है। तो नाइन वोल्ट क्या है भाई, ये नथिंग क्या है, ये आपके पॉइंट ए और पॉइंट बी यानी इस और इस पॉइंट के बीच में नाइन वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर रहा है, जिसके कारण वायर में आपके करंट यानी आई फ्लो हो रहा है, और ये करंट आई फ्लो होकर के क्या कर रहा है, आपके पास में इस बल्ब को जला दे रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं ऑन द नेक्स्ट टॉपिक। तो वही है, one volt is the potential difference between two points in a current carrying conductor when one joule of work is done to move a charge of one coulomb from one point to another. अब बात करते हैं कि इसको मेजर कैसे किया जाता है। तो यार मेजर करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस को हम यूज करते हैं वोल्ट मीटर। जैसे कि आपके करंट को मेजर करने के लिए हम लोगों ने ए मीटर का यूज किया था, वैसे ही आपके पास में ये होता है वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर एक ऐसे डिवाइस है जिसको आप हमेशा पैरेलल में लगाते हो। व्हाट दैट मीन, आप सब लोग ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, वापस से सुनना। तुम्हारे पास में दो कंडीशन है, वापस से मैं वही सर्किट बना रही हूँ जो मैंने पहले बनाया था, ऐसा कुछ बनाया था ना मैंने करंट के लिए। हम्म, चलो चलो ये सर्किट को ध्यान से देखो। तुम्हारे पास में एक सर्किट है, ठीक है, तुम ध्यान से देख सकते हो, तुम्हारे पास में एक सर्किट है। सर्किट में मैंने बोला यहाँ पे कि, अ, जस्ट इमेजिन करो कि, अ, ये पॉइंट ए है, पॉइंट बी है। मैंने बोला कि मुझे पॉइंट ए और पॉइंट बी, इसको नाम दे देते पॉइंट ए और पॉइंट बी का टोटल वोल्टेज डिफरेंस निकालना है। और मैंने सेम चीज तुमको ये भी कहा थी कि Wire one, wire two, wire three, तीन वायर है हमारे पास में। इन तीनों वायर का इंडिविजुअल करंट निकालो। इफ यू रिमेम्बर, पीछे पीछे याद करो, फटाफट फटाफट दिमाग के घोड़े दौड़ाओ अपने। तो मैंने कहा था कि ए और बी के बीच में करंट निकालो। करंट निकालने के लिए क्या करना पड़ता है? करंट निकालने के लिए एमीटर को हमको सीरीज में लगाना पड़ता है। तो हमको उसी स्ट्रीम में, जिस स्ट्रीम हम, जो हमारे पास में जिस रास्ते से करंट फ्लो हो रही थी, उसी में हमको एमीटर को डाल देना पड़ता है। लेकिन फॉर वोल्टेज डिफरेंस तुम्हारे लिए ये दो पॉइंट्स के बीच का क्या होता है? वोल्टेज है भाई। तो तुम्हारे को अगर मैं बोलूं वायर वन टू थ्री के स्टार्टिंग और एंड पॉइंट क्या है, तो तुम बोलोगे यार एक ही तो पॉइंट है सबके। Point A and point B are अकेला पॉइंट, यानी कि सेम पॉइंट है जिसपे आपके वायर्स डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं और इकट्ठे हुए हैं। दैट मींस पॉइंट ए और बी के बीच में वोल्टेज डिफरेंस सेम रहेगा। रीजन, हर किसी का पॉइंट एक है। तो यहाँ पे क्या करोगे तुम, यहाँ पर एक वोल्ट मीटर लगाओगे, इसको हम सर्कल में वी से रिप्रेजेंट करते हैं, this is your volt meter. तो ये तुम्हारा वोल्ट मीटर लगेगा, तो पॉइंट ए और बी के बीच का जो भी वोल्टेज डिफरेंस है वो तुम्हें मिल जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा, और तुम पता लगा लोगे कि कितना वोल्टेज तुम्हारे पास में एक्चुअली में पॉइंट ए और बी के बीच में था। अगर तुम सेम चीज ऐसे करो, जैसे मान लो तुम्हारे पास में एक लाइट बल्ब यहाँ लगा हुआ है, दूसरा लाइट बल्ब तुमने यहाँ लगाया है और तीसरा लाइट बल्ब तुम्हारे पास में यहाँ लगा हुआ है, ये तुम्हारे पास में लाइट बल्ब है, ठीक है। और अब मैंने कहा कि लाइट ए, बी और सी के बीच का पोटेंशियल निकालो, पोटेंशियल डिफरेंस निकालो, यानी कि तुम्हारे पास में लाइट ए के लिए पोटेंशियल डिफरेंस निकालो, बी के लिए पोटेंशियल डिफरेंस निकालो, सी के लिए पोटेंशियल डिफरेंस निकालो। क्या करोगे? तो तुम यहाँ पे नोटिस करना कि मैंने बोला है इंडिविजुअल लाइट के लिए, लाइट ए बी सी के बीच के जो पोटेंशियल है वो निकालो। हो सकता है कि कोई लाइट ज्यादा वोल्टेज ले रहा हो, तो यहाँ पे हर किसी के लिए वोल्टेज को मेजर करने के लिए हमको अलग-अलग वोल्ट मीटर का यूज करना पड़ेगा, वो भी पैरेलल में। तो हमने क्या किया, जिस दो पॉइंट के अक्रॉस हमें वोल्टेज निकालना था उसमें हमने उसको पैरेलल लगा दिया। तुम लोग देखो यहाँ पे जिस दो पॉइंट के बीच में हमको क्या निकालना है, वोल्टेज निकालना है, उसको हमने उसके पैरेलल लगा दिया वोल्ट मीटर को, और हम अब मेजर कर लेंगे। हम यहाँ पे कहीं नहीं लगाएँगे। अगर मुझे इसके बीच में, यानी मैंने कहा था तुमको कि सीरीज में कभी करंट नहीं बढ़ती और वो वोल्टेज होता है वो पैरेलल में नहीं बढ़ता। Got it? अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यार देखो देखो इस लाइट के एंड पॉइंट स्टार्टिंग पॉइंट अलग है, इस लाइट का एंड पॉइंट स्टार्टिंग पॉइंट अलग है, इस लाइट का एंड पॉइंट स्टार्टिंग पॉइंट अलग है। तो इस सिचुएशन में हमको अलग-अलग वोल्ट मीटर अलग-अलग जगह पे लगाने पड़ेंगे पैरेलल में डिवाइस के, ठीक है। चलो अब बात करते हैं how much work is done in moving. Question है तुम्हारे पास में, एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, नथिंग बट, uh, क्वेश्चन है। uh, देखो एंड मुझे इसका सॉल्यूशन बता सको कमेंट सेक्शन में तो यार बड़ी मेहरबानी होगी, मेरी तो नहीं आप ही की होगी।
यार क्वेश्चन को पढ़ो, क्या लिखा हुआ है कि how much work work is done in moving a charge of 4 coulomb across two points having a potential difference of 24 V. That means हमें W का वैल्यू निकालना है। V is equals to W divided by Q होता है। हमें W निकालना है यानी कि V into Q. सो तुम्हारे पास में V का वैल्यू कितना है, वो है 24 वोल्ट्स और 4 कूलम के चार्जेस है। तो मुझे बताओ कि 4 multiply by 24, whatever will be the answer, answer will be in joule. ठीक है, तो कमेंट सेक्शन बताओ कितना आंसर आ रहा है इसका। ठीक है, चलो जूल जो है यूनिट है किसकी, वर्क डन की और एनर्जी की। बेसिकली एनर्जी को हम लोग जूल से रिप्रेजेंट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट की। तो पोटेंशियल डिफरेंस करंट मेरे ख्याल से इतना भेजे में तो घुस गया होगा। नाउ मेन जो चीज है वो है सर्किट। अब सर्किट क्या होता है, सर्किट मैं आपको पहले बताई, बता चुकी हूँ। सर्किट में हमारे पास में मैंने कहा था करंट जो है वो हमेशा, करंट जो है वो हमेशा क्लोज सर्किट में ही, क्लोज मतलब कि लूप में फ्लो होती है, कभी भी ओपन सर्किट में फ्लो नहीं होती करंट। ओपन सर्किट में कभी भी जो करंट होती है वो फ्लो नहीं होती है। एक आपको प्रॉपर क्लोज सर्किट चाहिए होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर मैंने बोला कि तुम्हारे पास में ये बैट, मैंने, अ, बल्ब लगा दिया, दिस इज योर बल्ब, यहाँ पे तुम्हारे पास में बैटरी है और मैंने एक यहाँ पे की लगा दी है ना, स्विच बोर्ड बोलते हैं इसको। तो अगर ये ओपन है, इसको बोलते हैं ओपन सर्किट। अगर ये ओपन है दैट मीन्स यहाँ करंट फ्लो होगी क्या? नहीं, यहाँ पे करंट फ्लो नहीं होगी। क्यों? क्योंकि रास्ता बंद हो गया ना, रास्ता ही बंद हो गया भाई। तुम जिस रास्ते से जा रहे थे वो रास्ता ही बंद हो गया, आप कहाँ से बहोगे? तो अब यहाँ पे करंट फ्लो नहीं होगी, बट यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स के अक्रॉस वोल्टेज रहेगा, there will be a voltage difference. ठीक है, ये चीज याद रखना। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे किस चीज की, ओ, अ, क्लोज, अ, सर्किट की। तो ये आपके पास में ओपन सर्किट कहलाता है। क्लोज दैट मीन्स आपके पास में जो आपकी की है वो क्लोज होती है इस तरीके से। ठीक है, ओके। चलो अब हम लोग बात करते हैं सर्किट के component. Circuit component that means circuit में आप एक सर्किट में क्या-क्या चीजों को ऐड कर सकते हो। यानी कि आप लोग अगर घर में देखो एक्चुअल सर्किट जो होते हैं वो लाइट बल्ब से बहुत ज्यादा होते हैं। तुम लोग देखो यार, तुम तुम्हारा घर का ही सिस्टम उठा लो, तुमने मीटर देखा है, तुमने फ्यूज वायर देखा है, तुमने कैपेसिटर देखे हैं, और तुम लोगों ने पंखे वंखे भी देखे हुए, ट्यूबलाइट देखे है, टीवी देखे, फ्रिज देखे, हर टाइप का डिफरेंट टाइप का डिवाइस होता है। दैट मीन्स बहुत सारे सर्किट में डिवाइस लगते हैं। ठीक है, जैसे बल्ब हम लोगों ने लगाया वैसे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस होते हैं। बट एक्चुअली में हम जब क्लास टेंथ में पढ़ रहे होते हैं, एक्चुअली वो चीजें आप जब इंजीनियरिंग करोगे तो फर्स्ट ईयर में पढ़ोगे, ऑब्वियसली बात है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में पढ़ोगे नेटवर्किंग में। बट मैं आपको एक्चुअली ये बता रही हूँ कि ये जो सर्किट है ये बहुत लिमिटेड सर्किट है, इसमें आपको बहुत कम चीजें समझाई जा रही है। जब आप क्लास ट्वेल्थ में जाओगे तो आपको बहुत सारे डिफरेंट टाइप के डिवाइसेस से भी इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा, जिसमें से सबसे पहले जो आपके सर्किट है उसमें कंपोनेंट्स को हम लोग बना तो नहीं सकते, तो हम कुछ साइन का यूज कर सकते हैं, हम कुछ छोटे मोटे डायग्राम का यूज करते हैं, दैट इज जो सर्किट कंपोनेंट्स का कैसे रिप्रेजेंट होता है उसे हम लोग शो करते हैं। तो ये आपके पास में जैसे इलेक्ट्रिक सेल, सबको पता है कि सेल को हम लोग इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। This is your cell, this is your cell. Cell जो होता है वो अकेला होता है, सेल जो है वो तुम्हारे पास में हमेशा अकेला होता है, यानी कि this is your positive end, this is your negative end. Cell में एक बड़ा डंडा, एक छोटा डंडा। बड़ा डंडा बताता है कि हायर पोटेंशियल पर है, छोटा डंडा बताता है कि वो लोअर पोटेंशियल पे है। छोटा डंडा नेगेटिव पे होता है, बड़ा डंडा पॉजिटिव पे होता है। तो बैटरी क्या होता है, बैटरी बहुत सारे सेलों को जुड़ के बनती है, यानी कि लाइक दिस, बहुत सारे हो सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता। This is your battery, this is called battery. तो combination of cell is battery. Plug की और स्विच ओपन, स्विच ओपन, तो स्विच ओपन, ठीक है। या फिर बेटा हम जैसे मतलब मैं जनरली इस तरीके से भी इसको यूज करते हैं, this is open circuit, this is open switch, इसको इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं। प्लग की और स्विच क्लोज, तो एक तरीका होता है ये वाला, और दूसरा तरीका होता है लाइक दिस, या फिर एक होता है ये वाला तरीका। दो तरीके होते हैं, या तो ये या तो ये। Third one is sorry a wire joint. Joint wire का मतलब होता है जैसे तुमने दो तार जोड़ दिए, तुमने दो तार जोड़ दिए, तुमने तीन तार जोड़ दिए, तो तुम्हारे पास जब तार जुड़ते हैं ना, जैसे मान लो तुम्हारे पास में ये चार तार है, एक दो तीन चार, तो जब तार जुड़ते हैं तो आपको एक प्रॉपर वहां पे डॉट बनाना पड़ता है, ये बताता है कि आपस में वो जुड़े हुए हैं। बट अगर मान लो कि दो तार आपस में जुड़े हुए नहीं है तो उसको क्या करना पड़ता है, उसको कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट, मान लो कि ये तार ए है और दूसरा तार आपके पास में जुड़ा हुआ नहीं है, तो आपको ऐसा समझाना पड़ता है कि ये दोनों आपस में अलग-अलग है, तार ए और तार बी अलग-अलग है। तो दिस इज द रिप्रेजेंटेशन कि अगर आपके पास में दो तार, देखो यहाँ पे दो तार क्रॉस कर रहे हैं और वो चिपके हुए हैं, तो हमने डॉट प्रॉपर एकदम समझाया कि वो जुड़ा हुआ है, लेकिन जब अलग होते हैं तो हमको एकदम यू बना करके बताना पड़ता है कि यहाँ पर ये अलग हुआ है। देन आपके पास में होता है इलेक्ट्रिक बल्ब। इलेक्ट्रिक बल्ब क्या होता है, बल्ब इज लाइक एक दिल बना दो, है ना, मेरी आदत है ये बनाने की, ठीक है, तो ये दोनों ही सही है। रजिस्टर और रेजिस्टेंस, अब ये नया टर्म सीखोगे जो कि अभी हम लोग अभी पढ़ेंगे आगे। एंड दिस इज लाइक ये, ये होते हैं आपके, आपके पास में रजिस्टर, ठीक है। इसको आप ऐसे पहाड़, ढेर सारे पहाड़ बनाने पड़ते हैं। क्यों पहाड़? क्योंकि जैसे ब्रेकर होते हैं ना, ब्रेकर, हम्म, जैसे ब्रेकर होते हैं ना, ब्रेकर रास्ते पे जाते हो ऐसे ब्रेकर आते हैं ऊपर नीचे, तो this is like that. And resistance जो कि रियोस्टेड होते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस। अब ये क्या चीज़ है, दोनों में क्या डिफरेंस है हम लोग समझते हैं। बेसिकली रेजिस्टेंस होता है कि करंट के जो फ्लो है उसमें कोई कितना प्रॉब्लम डाल रहा है, और जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है आप क्या कर सकते हो, इसका वैल्यू चेंज कर सकते हो। जैसे मान लो कि आपके पास में ब्रेकर की संख्या आपको बढ़ानी है तो आप बढ़ा सकते हो, कम करनी है तो कम कर, मतलब आप कम भी कर सकते हो, है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं वेरिएबल रेजिस्टेंस, जिसको हम लोग हम्म, हम्म, ऐसे क्या कर रहे हो तुम लोग, तुमने एक रेजिस्टेंस का बनाया सिंबल, उस पर एरो डाल दिया। एरो जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि कितना तुम्हारा जो वैल्यू है तुम चेंज कर सकते हो। ए मीटर को हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं, वोल्ट मीटर को वी से। ओके, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे पास में। अब आपके पास में आता है ओम का लॉ। ओम का लॉ बेटा एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, इन्होंने कुछ ज्यादा ही पढ़ाई कर ली थी, पढ़ाई मतलब कि कुछ ज्यादा ही पढ़ लिया था, तो उन्होंने बताया कि यार हमारे लाइफ में बहुत कुछ होता है, अगर इलेक्ट्रिकल सर्किट है तो कुछ प्रॉब्लम्स भी होगी। तो उन्होंने पाया, उन्होंने क्या किया, उन्होंने वेरिएबल रजिस्टर का सॉरी मतलब उन्होंने एक ऐसा डिवाइस का यूज किया जिसमें करंट के वैल्यू चेंज कर सकते हो, जिसमें आप वोल्टेज को भी माप सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो उन्होंने एक पूरा का पूरा क्या करा, सेटअप बनाया जहाँ पे वो करंट और वोल्टेज के बीच के रिलेशन को अंडरस्टैंड कर सके कि क्या होगा अगर मैं वोल्टेज चेंज करूँ तो करंट का वैल्यू चेंज होगा क्या या नहीं होगा, है ना। तो ये उन्होंने प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दी थी, यानी कि वोल्टेज का वैल्यू ऑफ कोर्स हमको पता है करंट कब फ्लो होगा जब वोल्टेज हम लोग चेंज करेंगे, है ना। डेफिनेशन में हम लोग लिखते हैं कि current is proportional to V something ऐसा कुछ लिखते हैं, लेकिन प्रॉब्लम तो यही है ना कि जब वोल्टेज डिफरेंस चेंज करेंगे तभी तो हमारे पास करंट का वैल्यू भी चेंज होगा। तो उन्होंने इसी में कुछ रिलेशन किए, एक्सपेरिमेंट्स किए, बहुत सारी चीजें करी और बताया कि the potential different V across the ends of a given metallic wire in electric circuit is directly proportional to the current flowing through it, provides its temperature and other physical quantities remains unchanged. कहने का मतलब क्या है तुम्हारे पास में कि ओम्स का लॉ था कि तुम्हारे पास में जो भी तुम्हारी एनवायरमेंटल कंडीशंस है उसमें कोई चेंज नहीं करते हैं। देखो फिजिक्स में ना बहुत सारी चीजें होती है ऐसी जो कि ऊपर नीचे हुई तो वैल्यू बदल जाती है। कहने का मतलब अगर तुम मान लो तुम्हारे पास में आ, तुम टेम्परेचर इंक्रीज कर दो, गर्मियों के दिन की बात करते हैं, तुम लोग देखना गर्मियों के दिनों में लोड बढ़ जाता है, हम लोग ये चीज वर्ड यूज करते हैं और हमारा जो वायर होता है पिघल जाता है, ऐसा होता है। तो वो चीजें ओम ने पहले ही देख ली थी। उन्होंने बोला कि यार करंट और वोल्टेज में कुछ रिलेशन है, पहली चीज। दूसरा, वोल्टेज को अगर मैं चेंज करूं तो करंट पे कितना चेंज आ रहा है उसको नोटिस करने के लिए उन्होंने बोला कि अगर मैं अपने एटमॉस्फेरिक कंडीशन को, जो भी अपने आसपास होने वाले जो फैक्टर जिससे हमारी करंट और वोल्टेज प्रभावित हो सकते हैं, अगर मैं उसको देखूं, तो उन्होंने सोचा कि यार एक काम करता हूं, मैं प्रैक्टिकल करके देखता हूँ। उन्होंने वोल्टेज का वैल्यू चेंज किया तो देखा कि करंट के वैल्यू में चेंज आ रहा है। तो ये इन दोनों के बीच में एक रिलेशन उन्होंने क्रिएट किया and that relation is nothing but like this. तो उन्होंने बोला कि V जो होता है वो I के प्रोपोर्शनल है, यानी कि अगर मैं V के वैल्यू में इंक्रीमेंट करूँगी तो I के वैल्यू में इंक्रीमेंट होगा, और अगर मैं V के वैल्यू में डिक्रीमेंट करूँगी तो I के वैल्यू में भी डिक्रीमेंट होगा। अब प्रॉब्लम क्या हुई? प्रॉब्लम ये हुई कि प्रोपोर्शनल कांस्टेंट को जब हटाया गया तो proportional constant is nothing but a resistance R. So V is equals to IR. ये आप पढ़ते हो V is equals to IR, तो V is equals to IR एक बहुत ही तगड़ा फॉर्मूला है। यहाँ पर क्या हुआ, सब लोग अब ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे एक हमको वैल्यू मिली R, तो R क्या चीज है? R is nothing but R हमको बताता है रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस ऑफ वायर और रेजिस्टेंस इन सर्किट, ठीक है। <clears throat> चलो, तो R क्या है? रेजिस्टेंस इन सर्किट। तो इसको अगर आप समझो, इस चीज को सब लोग ध्यान से देखो, तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आप यहाँ पर value of V is equals to, uh, हमारे पास I R हमको मिल गया, तो I R एक ऐसी चीज है जिसमें हमको R का वैल्यू मिला है, तो R क्या होता है? रेजिस्टेंस होता है। और रेजिस्टेंस जो है वो नथिंग, इसको हम लोग डिफाइन करेंगे। रेजिस्टेंस एक ऐसी वैल्यू है, एक ऐसा कांस्टेंट का वैल्यू है जो कि बहुत सारी इक्वेशन के बाद आया। मैं आपको बता देती हूँ कि जब आप क्लास ट्वेल्थ में जाओगे, क्लास ट्वेल्थ में आपको पूरा डेरिवेशन है कि हाउ रेजिस्टेंस केम, हमको इसका वैल्यू कहाँ से पता चलेगा, हम कैसे किसी भी, अ, वायर के अंदर का रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, वो चीजें आप क्लास ट्वेल्थ में सीखोगे। अभी बस ये जान लो कि एक ऐसी कांस्टेंट वैल्यू है जिसका वैल्यू हम लोग जानते हैं, ठीक है। और वो किस पर डिपेंडेंट है? वो आपके वोल्टेज और करंट पर डायरेक्टली डिपेंडेंट है। अगर आप इसको ध्यान से देखो तो R is equals to V by I, यही होगा ना। तो यहाँ से आप लोग निकाल सकते हो R is equals to V by I, यानी कि ratio of voltage with respect to current is nothing but R. R का जो यूनिट है वो ओम के नाम से देते हैं, ओम इज साइंटिस्ट ओम, और एक ग्रीक लेटर है उसमें ओम को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं ना, उल्टा इल्ली, तो इस तरीके से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब बात करते हैं वीआई ग्राफ। अब ये वीआई ग्राफ क्या चीज है, सब लोग ध्यान से सुनना। हमने बोला कि वोल्टेज एंड जो करंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ऑल्सो हमने क्या देखा, हमने देखा, हमने दो तीन चीजें नोटिस करी। फर्स्ट चीज V is equals to I R, second चीज I is equals to V by R.
I is equals to V by R and the third one is R is equals to V by I. हमने ये तीन चीजें नोटिस करी। प्रॉब्लम नंबर वन, जो हमारा पहला स्टेटमेंट था कि यार I जो है वो रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि करंट जो है वो रेजिस्टेंस से प्रभावित हो रहा है। अगर तुम रेजिस्टेंस का वैल्यू इंक्रीज करोगे, तुमने अगर डिनोमिनेटर इंक्रीज किया, तुम्हारा V कांस्टेंट है, अगर मैं V कांस्टेंट ले लूं तो I तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया R के, I तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है R के। दैट मींस अगर R का वैल्यू बढ़ा दूं तो I का वैल्यू बहुत कम हो जाएगा। सेम चीज यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो कि V का वैल्यू इंक्रीज करूंगी तो R का वैल्यू, सॉरी I का वैल्यू भी इंक्रीज होगा, यही होगा ना, V का वैल्यू इंक्रीज करेंगे तो हम I का वैल्यू भी इंक्रीज कर रहे हैं। तो दोनों ही चीजों में एक चीज नोटिस करी, जब हम इसका ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ प्लॉट करते हैं, तो हमें एक कांस्टेंट वैल्यू हमेशा मिलती चली जाएगी। आप लोग देखो कि आप सभी लोग ध्यान से देखो, हमारे पास में जैसे जैसे हम लोग करंट का वैल्यू चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे वोल्टेज भी उधर ऊपर इंक्रीज हो रहा है। जैसे जैसे हमारे पास में वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है, आप लोग देखो यहाँ पे दोनों में रिलेशन देखो, जैसे जैसे ये बढ़ता जा रहा है वो भी बढ़ते चला जा रहा है, और हमें इन दोनों के रिलेशन में एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है, and that that this straight line is showing the R value. इसका जो स्लोप होता है, इसका जो स्लोप होता है ना, आपको पता है ना किसी भी ग्राफ का स्लोप होता है, बेसिकली स्लोप हमें बताता है आई बाई आर। स्लोप किस तरह रिप्रेजेंट करोगे, स्लोप को रिप्रेजेंट करोगे आप लोग आपके पास में बच्चा V by I से, and V by I is nothing R, ठीक है। तो ये वी आई ग्राफ होता है। चलो अब बात करते हैं रेजिस्टेंस की। तो अभी हम बहुत बकर बकर कर रहे थे, रेजिस्टेंस होता क्या है। अब एक बात बताओ, तुम्हारे पास में कंडक्टर है, तुम्हारे पास में कंडक्टर है, अचानक से तुमने यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव बैटरी का लगा दिया। कंडक्टर है, बैटरी का एक तरफ पॉजिटिव दूसरी तरफ नेगेटिव लगा दिया। अब अचानक से इलेक्ट्रॉनों को एक फोर्स मिल रहा है, अचानक से इलेक्ट्रॉनों को फोर्स मिल रहा है और सारे के सारे इलेक्ट्रॉन भागा दौड़ी करते हुए ऐसे आगे बढ़ रहे हैं। सब लोग सोचो, सभी के सभी इलेक्ट्रॉन जो है वो भागा दौड़ी करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो इस पूरी प्रोसेस में मुझे बताओ कि क्या एक दो इलेक्ट्रॉन है? नहीं, एक कंडक्टर में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं। भाई हमने पढ़ा कि एक कुलाम के अंदर नंबर ऑफ कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। भाई एन का वैल्यू कितना है? एन था हमारे पास में six multiply by ten to the power eighteen electron. भाई एक कुलाम चार्ज में इतने इलेक्ट्रॉन है। अब तुम खुद सोचो भाई इतने फ्लो हो जा रहे हैं एक ही बारी में, है ना। तो यहाँ से तुम्हारे लॉजिक में एक चीज समझ में आएगी कि जब हम इकट्ठा भाग रहे हैं, तुम भी सोचो तुम्हारी स्कूल की छुट्टी होती है, जैसे टन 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 बेल बजती, सारे सारे बच्चे इकट्ठा बाहर निकलते हैं, और जब इकट्ठा बाहर निकलते हैं तो हमको पता है हमारी जो स्पीड होती है वो स्लो हो जाती है।
हम काफी धीमे धीमे मूव करने लगते हैं क्योंकि बाहर बहुत सारे लोग होते हैं, भीड़ होती है ना इकट्ठी। सेम चीज यहाँ पर है, एकदम से ढेर सारे इलेक्ट्रॉन एकदम से अरे भाई साहब हमको पोटेंशियल डिफरेंस मिल गया, और वो भागने चालू करेंगे। वो भागेंगे तो बहुत सारे अदर एटम से टकराएँगे, कुछ उसमें इंप्योरिटीज होगी उनसे टकराएँगे, तो वो क्या करती है, वो इलेक्ट्रॉनों के फ्लो को हल्का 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 रेजिस्ट करती है, वो रोक रही है, वो बाधा उत्पन्न कर रही है, वो बार बार ब्रेकर लगा रही है। And that breaker is nothing but resistance. यानी कि रेजिस्टेंस वो क्वांटिटी है जो हमें बताता है कि करंट के फ्लो में, यानी कि तुम्हारे पास अगर करंट फ्लो हो रही है, आई फ्लो हो रही है, चार्जेस पॉजिटिव वाले फ्लो हो रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन जब आगे बढ़ रहे हैं तो वो बहुत अदर एटम के साथ में टकरा रहे हैं, टक्कर के कारण वहाँ पे क्या हो रहा है, फ्लो में कुछ कुछ प्रॉब्लम आ रही है, and that is your resistance. Got it. तो रेजिस्टेंस क्या होता है? Resistance is defined is the property of a conductor to resist the flow of charges through it. The resistance of a conductor is nu-, uh, numer-, uh, numerically given as the ratio of potential difference across its length of the conduct, uh, current flowing through it. ठीक है, तो R हमको पता है, हम लोग V by I से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसका जो यूनिट है वो क्या होता है, ओम के नाम से दिया जाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, एक क्वेश्चन तुमसे पूछ रही हूं मैं, डिफाइन, तुम्हारा काम है, मैं नहीं करूंगी इसको, define R, one R, what is one ohm, sorry one R नहीं, डिफाइन वन ओम। तो डिफाइन वन ओम जल्दी से बताओ मुझे क्या होगा इसका। तो V for क्या होता है, V for voltage, voltage मतलब कि तुम्हारे पास V और तुम्हारे पास में जो I है, I को हम लोग A से रिप्रेजेंट करते हैं, तो वोल्टेज और एम्पियर यानी कि वोल्ट एम्पियर का इनवर्स एक ओम के बराबर है। तो कैसे डिफाइन करोगे? तो व्हाट इज वन ओम, तो व्हाट इज वन ओम तुमको डिफाइन करना है कि किसी कंडक्टर में जब करंट फ्लो होती है, या हम ऐसे बोल सकते हैं कि जब किसी कंडक्टर के दोनों सिरों पे पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस अगर हम लोग, यानी कि वी ए बी के बीच की अगर मैं बात करूं, तो अगर वो एक वोल्ट का होता है और तब उसमें अगर एक एम्पियर की करंट फ्लो होती है, है ना, तब हमारे पास में वो एक ओम के, तब हमारे पास में उस वायर के अंदर एक ओम का रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं तुम्हारे पास में कि रेजिस्टेंस एक्चुअली होते कैसे हैं। देखो, जो हमारे कंडक्टर वायर्स होते, चाहे वो कोई भी मेटल हो, चाहे वो तांबा हो, चांदी हो, सोना हो, है ना, ये भी एक मेटल्स होते हैं। तो हर किसी मेटल के अंदर डिफरेंट टाइप का रेजिस्टेंस होता है, यानी इनर रेजिस्टेंस होता है, है ना, वो भी पढ़ेंगे हम अपन आगे। तो इनर रेजिस्टेंस हर किसी में होता है, बट कई बार हम किसी सर्किट में एक्स्ट्रा रजिस्टर्स का यूज करते हैं। अब रजिस्टर्स क्या है? रजिस्टर्स एक ऐसे डिवाइसेस है जो कि आप देख रहे हो, ये एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस देती है आपके पूरे सर्किट में। यानी कि अगर मैं सर्किट को बनाऊं तो सर्किट में मान लीजिए आपका लाइट बल्ब है, है ना, मान लो ये आपके पास में सर्किट है, ठीक है, तो यहाँ पे एक रजिस्टर लग गया, यहाँ पे आपने एक लाइट बल्ब लगा दिया एंड देन आपने बैटरी लगा दी।
तो इससे क्या होता है ना कि जैसे मान लो कि आपके पास में बैटरी दस बारह वोल्ट की है और आपके लाइट को सिर्फ आठ नौ वोल्ट चाहिए होता है, तो हम लोग यहाँ पे रजिस्टर का यूज कर लेते हैं ताकि लाइट में करंट जो है कम जाए, क्योंकि हमको पता है सीरीज में तो क्या होगी, करंट सेम ही होती है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस के कारण क्या होगा, करंट जो है वो ये ले लेगा, तो यहाँ पे हमारे पास में कम करंट जाएगी तो लाइट हमारा बच जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो थोड़ा कम होगा। तो इस तरीके से हम लोग जोड़ते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास में एक सर्किट है, तो एक्स्ट्रा भी रेजिस्टेंस हम लोग लगाते हैं, तो ये एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस है, जबकि वायर का खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस भी होता है। चलिए अब बात करते हो component of a given size that offers a low resistance is a good conductor, यानी कि जिसका कम रेजिस्टेंस होता है वो बहुत अच्छा कंडक्टर होता है। इसीलिए आपने देखा होगा हमारे घरों में कॉपर वायर का यूज करते हैं, ठीक है। सेम चीज आप लोगों ने देखी होगी कि जो इलेक्ट्रॉनिक की जो शॉप्स होती है उसमें बता दूं आपको, आप लोगों ने एक न्यूज सुनी होगी, जापान के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल के साथ में जो निकला हुआ गोल्ड था उससे गोल्ड मेडल्स बनाए गए थे। रिसेंटली जो ओलंपिक्स हुए थे उसमें गोल्ड मेडल्स को बनाया गया था। ये न्यूज़ बहुत पॉपुलर हुआ थी क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के जो मटेरियल होते हैं उसमें सबसे बेस्ट कंडक्टर आपका सोना होता है, गोल्ड होता है, और उससे जो भी गोल्ड निकला उससे उन्होंने गोल्ड मेडल्स बनाए और काफी सारे गोल्ड मेडल बनाए, एक दो नहीं बहुत सारे। दैट मीन्स बहुत सारा गोल्ड हम लोग हमारे सेमीकंडक्टर यानी जो चिप्स होते हैं, मोबाइल फोन्स होते हैं, उसके अंदर भी यूज कर रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि वो बहुत अच्छे कंडक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो जिनकी रेजिस्टेंस कम होती है वो बहुत अच्छे कंडक्टर कहलाते हैं, पर जिनका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है जैसे कि लोहा, लोहे का यूज हम लोग वायर में नहीं करते, लोहे का रेजिस्टेंस क्योंकि ज्यादा होता है। अब बात करते हैं कि यार रेजिस्टेंस को कौन कौन सी चीजें जो है परेशान करती है, बढ़ाती है। तो फैक्टर्स अफेक्टिंग रेजिस्टेंस या बोल सकते हो कि ऑफ अ कंडक्टर, तो पहली चीज लेंथ ऑफ द कंडक्टर, जितना लंबा वायर उतना ज्यादा रेजिस्टेंस, यानी कि R is proportional to L. Area of cross section of a conductor और थिकनेस ऑफ द कंडक्टर. होता क्या है, जितना मोटा वायर है ना, जितना मोटा वायर उतना कम रेजिस्टेंस, यानी कि R is inversely proportional to area, यानी जितना बड़ा, देखो खुद सोचो ना यार, जितना जगह रहेगी, जितनी ज्यादा, जितनी ज्यादा जगह रहेगी उतना कम रेजिस्टेंस रहेगा। तो हमारे पास में मोटा जितना वायर रहेगा उतना ज्यादा अच्छा करंट फ्लो होगा। तभी तुमने अगर ध्यान दिया होगा तो तुम लोग जो ऊपर जो बड़ी वाली जो बिजली की लाइन होती है, बड़ी वाली बिजली की लाइन जो होती है उसमें एल्यूमिनियम के मोटे मोटे तार होते हैं, पतले पतले नहीं तो मोटे मोटे तार होते हैं। रीजन क्यों है? क्योंकि रेजिस्टेंस कम हो जाता है। Then nature of the material of the conductor, yes, temperature of the conductor, तो ये भी मतलब डिपेंडेंट होता है। चलो अब बात करते हैं एक छोटे से प्यारे से रिलेशन की बात करते हैं हमारे पास में। तो अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे क्या होता है कि हमने दो चीजें देखी कि आर जो होता है यहाँ पर वो दो चीजों पर डिपेंडेंट है, R is proportional to L, R is proportional to one by A. So basically जब हम इसको कंबाइन करते हैं, इन दोनों कंबाइन करते हैं, इसको इक्वेशन वन दे दीजिए, इसको इक्वेशन टू दे दीजिए, यानी कि रेजिस्टेंस जो है लंबाई पे बढ़ जाता है और मोटाई करने पर कम हो जाता है। तो इस विधि के हिसाब से R is proportional to L by A लिख सकते हैं, कंबाइन कर दो, सेम ही चीज है। तो यहाँ पर जब प्रोपोर्शनल कांस्टेंट हटता है तो हमारे पास में एक नया टर्म इंट्रोड्यूस होता है, जिस इज दिस। एंड ये जो उल्टा टाइप का आपको सांप दिख रहा है, दिस इज योर रो। रो जो होता है बच्चा एक प्रकार की रेजिस्टिविटी होती है, इसको हम लोग बोलते हैं रो। तो रो एक आपके पास में ऐसा टर्म है जिसको हम बोलते हैं रेजिस्टिविटी। ये टर्म जो है आपको लोगों का यूज करना है। तो बेसिकली क्या होता है कि rho is a constant proportionality and it is called electrical resistivity of the material of the conductor and the SI unit of resistivity is ohm into metre. इसमें किसी को शक? क्योंकि देखो ओम इंटू मीटर इसीलिए क्योंकि यहाँ से तुम्हारे पास में तुम देखो आर का होता है ओम, ठीक है, और हमें रो का निकालना है तो दिस इज योर रो, तो ओम इंटू में metre square divided by metre. तो यहाँ से मीटर से मीटर कैंसिल हो गया, तुम्हारे पास में जो यूनिट ऑफ रो आ गई वो क्या हो गई, ओम इंटू मीटर। ओके, ठीक है, चलो अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने क्या देख ली, यूनिट देख ली एंड ओम इंटू मीटर होती है। तो ये बेसिकली होती क्या है, resistivity is nothing, resistivity is nothing. हमें ये क्या बताती है, ये आपके बेसिकली किसी भी, किसी भी जो, uh, like it is a proportional constant. तो रेजिस्टिविटी हमको बताती है कि कोई भी कंडक्टर वायर रहे, कोई भी कंडक्टर वायर रहे, अगर उसके आपको आर का वैल्यू पता है, उसकी लेंथ पता है, ए पता है, तो आप उसकी रेजिस्टिविटी निकाल सकते हो and that is constant value. ये चेंज नहीं होगी, ये चेंज नहीं होगी, ठीक है, ये एक कांस्टेंट वैल्यू है, ये चेंज नहीं होगी। और हर किसी मटेरियल की खुद की एक रेजिस्टिविटी होती है, यानी कि हम कह सकते हो it is a characteristic property of a material. ये हर किसी के अंदर होती है, जैसे मेरे अंदर भी दिल है, लीवर है, फेफड़े है, जिगर है, सब कुछ है ना, तो वैसे ही किसी भी कंडक्टर मटेरियल के बीच में ये प्रॉपर्टीज होती है। It is a characteristic property of a material. The metal and alloys have a very low resistivity in the range of 10 to the power minus 8 ohm meter to 10 to the power minus 6 ohm into meter. They are good conductor of electricity. But insulators like rubber and glasses have resistivity with 10 to the power 12 to 10 to the power 17 ohm meter. अब सोचो हमारे पास में कंडक्टर है 10 to the power minus eight की रेंज में, जबकि तुम देखो जहाँ पे insulator 10 to the power 17 की रेंज के बीच में डिफरेंस देखो दोनों में, तो एक की रेजिस्टिविटी कितनी कम है, एक की कितनी ज्यादा है। तो जिसकी रेजिस्टिविटी कम होती है वो उतना ही अच्छा कंडक्टर है, जबकि जिसकी रेजिस्टिविटी जितनी ज्यादा होती है वो उतना ही बैड कंडक्टर, यानी उतना ही अच्छा इंसुलेटर, ठीक है। और यहाँ पर समझो both the resistance and the resistivity of a material vary with temperature. Note point है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि टेम्परेचर बनाने, बढ़ाने पर क्या होता है, जो हमारे चार्जेस का मूवमेंट है वो बढ़ जाता है। टेम्परेचर इंक्रीज करने पर जो भी आपके चार्जेस का मूवमेंट होता है वो इंक्रीज हो जाता है, बहुत तेजी से इंक्रीज हो जाता है। तो जब चार्जेस इंक्रीज, मूवमेंट इंक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाता है।
दैट मीन्स हम इसीलिए बोलते हैं कि टेम्परेचर फैक्टर को हमको कांस्टेंट मानना पड़ता है जब भी हम कैलकुलेशन करते हैं। तो अब बात करते हैं कि अदर मटेरियल्स की रेजिस्टिविटी कितनी होगी। कंडक्टर्स की यहाँ पर गिवन है, आप देख सकते हो सिल्वर की सबसे कम है, copper, aluminium, nickel, iron, mercury, magnesium, ये देख सकते हो आप लोग। देखो सिल्वर की सबसे कम ten to the power minus eight, फिर कॉपर की है लगभग सेम है, गोल्ड की इससे भी कम होती है, aluminium, tungsten, nickel, iron, chromium, mercury, magnesium, ये देखो। फिर एलॉयज जैसे कि आपके पास में जो टंगस्टन वगैरह हो गया ना, तो basically alloy of copper and nickel, alloy of copper magnesium, मतलब मैग्नेनाइन, नाइक्रोम, ये कुछ हम आपके पास में क्या है, एलॉयज है। अब एक चीज समझना यहाँ पे, जो नाइक्रोम है इसका यूज हम लोग आयरन वगैरह मटेरियल में करते हैं। नाइक्रोम का बहुत यूज करते हैं बिकॉज इसकी resistivity 100 multiply by ten to the power minus six, that means लगभग टेन टू द पावर ये माइनस फोर की रेंज में होता है, and that gives us enough to change our electrical energy into heat energy. हम लोग समझेंगे ये क्या क्या बोल दिया मैंने, समझेंगे। एंड फिर आप इंसुलेटर देखो, इंसुलेटर में इलेक्ट्रॉन फ्लो ही नहीं करते, glass, hard rubber, ebonite, diamond, paper, ten to the power ten, fourteen, sixteen, seventeen, thirteen, twelve. Next अब बात करते हैं resistance of a system of resistor. अब ये क्या चीज होती है, आप समझ लो मेरे पास में मैंने बोला कि हम लोग कुछ कंपोनेंट्स का यूज करते हैं, नाम होता है इनका रेजिस्टर। तो क्या करते हैं रेजिस्टर, कोई भी लोड भी हो सकता है। लोड इन द सेंस तुम्हारे पास में बल्ब हो गया है ना, या तुम्हारे पास में फैन यूज कर रहे हो, तो इसको हम लोड बोलते हैं। ये जनरली इनमें भी खुद का क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है। अब रेजिस्टेंस को कैसे हम मैनेज करते हैं इस पर डिपेंडेंट होता है। अब कुछ इसके फैक्टर होते हैं, जैसे कि पहली चीज होती है तुम्हारे पास में, व्हाट इफ हमने रजिस्टर्स को ऐसे जोड़ दिया सबको। मान लो ये तुम्हारे पास में आर वन नाम का रजिस्टर है जिसके पास में आर ओम, इस आर वन ओम है इसके पास में, ये आर टू ओम वाला आपके पास में रजिस्टर है, एक आर थ्री ओम वाला रजिस्टर है। तो इसे हम लोग बोलते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन। सेम आपके पास में दूसरा होता है, दूसरा होता है जिसमें आप एक दूसरे के पैरेलल कर देते हो। तो रजिस्टर जो होते हैं वो तीन तरीके से आपस में जुड़ते हैं, the first one, second one, third one. तो यहाँ पर क्या होता है, पैरेलल में आप देख सकते हो, this is your R one, this is your R two, this is your R three. R one, R two, R three तीनों एक दूसरे के पैरेलल है। This is your point one, point two. तो आप देख सकते हो कि तीनों के पॉइंट जो है वो एक ही है, इन तीनों के पॉइंट भी एक ही होते हैं। इसे हम लोग बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। अब दोनों ही कॉम्बिनेशन टोटली डिफरेंट होते हैं, ठीक है। पैरेलल कॉम्बिनेशन इसको हम लोग बोलते हैं पैरेलल combination. Parallel combination का एक फायदा होता है और कुछ लॉस भी है। तो हर किसी को हम लोग जो जनरली जो चीजें होते हैं, जो कंपोनेंट होते हैं, वो कुछ इसी टाइप से यूज करते हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले रेजिस्टेंस की। तो जब हम सीरीज में किसी भी रेजिस्टेंस को जोड़ते हैं तो आप सबको एक चीज पता है हम लोग कैसे इसको लाइक like, कैसे यूज करेंगे, क्या हम लोग इसका फंडामेंटल यूज करेंगे। तो आप सब जानते हो कि इसको वैल्यू निकालने के लिए, यानी कि हमको इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस भी तो प्राप्त करना है। भाई हमको कैसे पता चलेगा कि इस टोटल सर्किट का रेजिस्टेंस कितना है, कि हम यहाँ पे कितने वोल्ट की बैटरी लगा सके, हमको नहीं पता ना कि टोटल रेजिस्टेंस कितना होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर हमने लगाई एक बैटरी, इसको ले लिया हमने पॉजिटिव, इसको दे दिया हम लोगों ने नेगेटिव। अब सब लोग जानते हो कि यहाँ से करंट फ्लो हो रही है और हमको एक चीज पता है कि सीरीज में करंट बटेगी क्या नहीं, तो करंट का वैल्यू क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा पूरे सर्किट में। आप खुद देखो इस पूरे सर्किट में करंट जो है वो क्या रहेगी, सिर्फ आई रहेगी, बट यहाँ पे जो आपके वैल्यूज ऑफ वोल्टेज है वो चेंज हो जाएंगे। तो लेट्स एज्यूम कि R1 के अक्रॉस V1 वोल्टेज है, R2 के अक्रॉस V2 वोल्टेज है एंड R3 के अक्रॉस V3 वोल्टेज है। तो जब ऐसा होगा तो क्या होगा यार, अब सब लोग देखो, हम सभी जानते हैं कि हमें बेसिकली करना क्या है, हमें टोटल अक्रॉस हम लोग ये बोल सकते हैं कि हमें टोटल वोल्टेज का वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब तुम्हारे पास में तुम लोग यहाँ से निकाल लो, वोल्टेज जब सीरीज में होता है तो करंट क्या होता है, V is equal to I R। हम लोग क्या जानते हैं, हमको ये पता है कि V is equals to I R होता है। So for, so for R1 voltage will be V1, R2 के लिए voltage is V2, R3 के लिए voltage is V3। Then, then क्या होगा, then V1 is equals to I R1, V2 is equals to I R2, V3 is equals to I R3। क्या किया हमने, क्या किया हम लोगों ने, कुछ नहीं किया। हम लोगों ने लेट्स एज्यूम किया R1 के अक्रॉस V1 वोल्टेज है, R2 के अक्रॉस V2, R3 के अक्रॉस V3 वोल्टेज है। अब इस पूरे के पूरे कॉम्बिनेशन में एक चीज हुई कि हम लोगों ने यहाँ पे इसका वैल्यू फाइंड आउट किया किसके टर्म में, इसका वैल्यू फाइंड आउट किया in terms of I R. क्यों? क्योंकि हमको एक बात पता है कि पूरे के पूरे सर्किट में यार करंट कांस्टेंट है, बस वोल्टेज चेंज हो रहा है। और हमको एक चीज पता है कि V1 plus V2 plus V3 will be equal to V ही रहेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, we know that, we know that कि पूरे सर्किट का जो टोटल वोल्टेज डिफरेंस है, यानी इन दोनों के अक्रॉस, इन दोनों के अक्रॉस, इन दोनों के अक्रॉस, मान लो कि यहाँ पे 3 वोल्ट होता है, मान लो मैंने यहाँ पे 9 वोल्ट की बैटरी लगाई, सब लोग इसको ऐसे समझो जी, मान लो मैंने यहाँ पे 9 वोल्ट की बैटरी लगाई है ना, तो यहाँ पे जो भी वोल्टेज ड्रॉप होगा, यहाँ पे कुछ ड्रॉप होगा, इस पे कुछ होगा, इस पे कुछ होगा, तो जो भी वोल्टेज ड्रॉप होगा वो ऑफ कोर्स इस टोटल पोटेंशियल डिफरेंस का सम होगा। तो ये चीज हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, दैट मीन्स हम लोग लिख सकते हैं here V will be V1 plus V2 plus V3. That means from equation, इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इक्वेशन 3। क्या हो जाएगा? V will be IR1 plus IR2 plus IR3. Solve करने पर क्या हो जाएगा? V will be I बाहर निकाल लो, यहाँ निकल जाएगा R1 plus R2 plus R3, और ये वाली सबसे पहली वाली इक्वेशन, इक्वेशन आप इसको ए नाम दे दो। फ्रॉम इक्वेशन ए हम लोग क्या जानते हैं कि अगर मैं V by I कर दूं वहां से, तो we know that R will be R1 R2 plus R3 O. That means अगर मैं सीरीज में जब भी रेजिस्टेंस लगाती हूँ तो टोटल रेजिस्टेंस मुझे इनका सम मिलता है, क्योंकि वोल्टेज का जो डिफरेंस होता है अक्रॉस ऑल सेम होता है, तो हमारे पास में यहाँ वोल्टेज डिवाइड हो रहा है और वोल्टेज का जो समेशन होता है, वोल्टेज का जो समेशन होता है वही हमारा आंसर है। So V by I is equals to R. सब लोग देखो इक्वेशन ए से, ठीक है, तो हमें क्या मिल गया, वैल्यू मिल गया किसका, आर का, ठीक है। चलो, तो ये था आपके पास में कि सीरीज में अगर रजिस्टर जुड़े हो तो क्या होता है, यहाँ पे R is equals to R1 plus R2 plus R3, जहां पे R क्या बचा, R आपके पास में नेट रेजिस्टेंस होता है। Then what happens when resistors are in parallel? Parallel में क्या होता है सब लोग जानते हो, पैरेलल के अंदर एक प्रॉब्लम होता है कि करंट डिवाइड हो जाती है। पैरेलल के पास में अक्रॉस वोल्टेज सेम रहेगा R1, R2, R3 के, बट यहाँ पे करंट I1 हो जाएगी, यहाँ पे हमने I2 मान ली, यहाँ पे हमने क्या मान लिया, I3 मान लिया, और ये हमारे पास में टोटल करंट I है, यहाँ से निकलेगी तो यहाँ भी क्या मिलेगी हमको, I मिलेगी। तो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुई कि वोल्टेज सेम है, बस करंट क्या हो गया, चेंज हो गया। तो for this position we know that फिर से again V is equals to I R, या हम लिख सकते हैं कि R is equals to V by I. Equation 1 डाल दिया मैंने इसको। अब अक्रॉस R1, सब लोग बताओ मुझे R1 के लिए जो टोटल R1 का वैल्यू होगा वो क्या होगा। अब सबको पता है R1 का वैल्यू तो आपको पता है कि V is equals to हमेशा I R ही रहेगा। V is equals to क्या होता है? I R होता है। लेकिन हमको एक चीज पता है कि यार यहाँ पे तो करंट अलग हो रही है, तो R1 से कौन सी करंट फ्लो हो रही है? I1। तो I1 into, sorry, I1 आपके पास में क्या हो रही है? करंट फ्लो हो रही है, तो I1 into R आपके R1 क्या रहेगा आपके पास में? वोल्टेज रहेगा। तो हमारे पास में हम क्या लिख सकते हैं कि R1 के लिए करंट जो है, यानी value of current is what? Current is I1। R2 के लिए करंट हमारे पास में क्या है? I2। R3 के लिए करंट क्या है बेटा आपके पास में? I3। प्रॉब्लम क्या है? फ्रॉम दिस, फ्रॉम दिस हम एक चीज जान रहे हैं, फ्रॉम टर्मिनल एक्स, आप लोग देखो इस टर्मिनल एक्स और टर्मिनल वाई, इस दोनों सिरों को देखो कि इन दोनों पॉइंट पर हमें at the end current same मिलने वाली है। तो हमें जो क्या निकालनी, वैल्यूज निकालनी है वो करंट के टर्म में निकालनी है। दैट मीन्स हमारे पास में I1 की वैल्यू कैसे निकालोगे? I1 will be V by R, I1 will be V by R1, यानी कि तुम ऐसे भी तो लिख सकते हो, तुम्हारे पास में I will be V by R ही तो होगा। तो यहां से हम लोग क्या लिखेंगे? I1 will be V by R1, equation 1, I2 will be V by R2, equation 2, and I3 will be V by R3, equation 3। हुआ क्या? तीनों में करंट जो है डिस्ट्रीब्यूट हो गई। तो अब हम लोग क्या लिख सकते हैं? अब हमको एक चीज पता है, we know that from X, हम लोग लिख सकते हैं between X and Y have total current of I. Total current कितनी है इसके पास में? आई है, है ना? इतना तो तुम लोग एग्री कर रहे हो। तो ये तुम्हारे पास में क्या हो गई? आई हो गई। तो हम लोग यहां से क्या लिख सकते हैं? हम लोग लिख सकते हैं कि I will be your I one plus I two plus I three. Simple है। सो आई की हम वैल्यू लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन 1 2 3। सॉरी, इसको हम लोग नाम दे देंगे कि बच्चा इसको हम लोग बोल देंगे, इसको ए नाम दे देते हैं, ए। तो फ्रॉम इक्वेशन 1 2 3 क्या हो जाएगा? 1 2 3 के हिसाब से V one by R one, V two by V by R two, तो V by R one plus V by R two plus V by R three. अब सब लोग, अगर कोई बच्चा ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि मैम we क्यों ले रहे हैं, V one V two V three क्यों नहीं ले रहे, फिर से बच्चा आपके पास में इन दोनों पॉइंट्स के बीच में देखो, यहाँ पे ये पॉइंट एक्स है, ये पॉइंट वाई है, ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है। इन दोनों के बीच का वोल्टेज सेम रहेगा, इन तीनों के बीच का वोल्टेज सेम रहेगा, बदलेगा क्या? सिर्फ करंट बदलेगा। That is the only reason हमने लोगों ने वी लिया है। तो यहाँ पे जब सॉल्व करोगे बेटा, वी कॉमन निकाल लो, तो वी आपके पास कॉमन निकल गया one by R one plus one by R two plus one by R three. अब क्या करोगे, आई बाई वी कर लो इसको, तो हम सब जानते हैं I by V is what is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. अब क्या होगा, अब तुम्हारे पास में एक सिंपल सा चीज है जो कि दिस, हम सब जानते हैं V by I is nothing, V by I is nothing. तुम लोग यहाँ पर देखो, सॉरी V by I बोल रही हूँ, I by V will be what? तो from equation one, from equation A, sorry A, if V, मतलब if V is equals to I R, then I will be V by R, और, और I by V will be 1 by R, I by V will be 1 by R. तो यहाँ से I by V का वैल्यू कितना लिखोगे, 1 by R. तो R क्या है, टोटल रेजिस्टेंस, और वो हो जाएगा 1 by R one plus 1 by R two plus 1 by R three ohms में। तो ये होता है आपका पैरेलल कनेक्शन का total resistance 1 by R one plus 1 by R two plus 1 by R three. अब बात करते हैं heating effect of current. Yes, one of the most important part जो कि बच्चे छोड़ देते हैं, बट बहुत इजी और प्यारा टॉपिक है। हीटिंग करंट, मतलब हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट हमारे पास में ऐसा बोल सकते हो कि ये वो लॉ है जिसमें हमें बताया जाता है कि जब हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं किसमें, आपके हीटिंग एनर्जी में, हीट एनर्जी में। यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, आपके पास में जो आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो किसमें कन्वर्ट हो रही है बेटा, वो ही कन्वर्ट हो रही है आपके हीट एनर्जी में। दोनों आपके फॉर्म किसके हैं, एनर्जी के। तो this is the Joule's law of heating current या हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट। तो इसमें होता क्या है कि जब आप किसी कंडक्टर से करंट फ्लो करते हो तो इनके कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए हमारे पास में कोई कंडक्टर है, जैसे मान लीजिए हमारे पास में ये हमने बैटरी लगा दी, ये मेरे पास में कंडक्टर है, तो बोलता है कि यहाँ पे जब किसी कंडक्टर से करंट फ्लो होता है, तो जब किसी कंडक्टर से फ्लो होता है तो वो कंडक्टर क्या होता है, हीट करता है, वो अपनी एनर्जी को लॉस करता है बिकॉज ऑफ दैट रेजिस्टेंस, है ना। तो होता क्या है, जैसे तुम खुद एक काम करना, तुम ना एक बहुत प्यारा एक्सपेरिमेंट करना, मैं तुमको खुद लिख के दे रही हूँ, तुम घर पे कर सकते हो इसको। और वो क्या करना है मैं वापस बता देती हूँ। ये सेल लेना है, सेल के एक सिरे पे एक proper copper wire, copper wire तुम ना एक सिरा यहाँ लगाना, दूसरा यहाँ, यू विल फाइंड आउट कि यार वो तार गर्म हो रहा है, और होता है, करके देख लेना। एंड वो तार गर्म होता है, मैंने इससे आग भी लगाई है, है ना। तो दैट मीन्स कि आपके पास में जूल का heating effect of current, that means कि जहाँ पर चार्जेस, खुद सोचो जब तुम दो चीजों को आपस में टकराते हो तो एनर्जी तो रिलीज करेगी, इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं जब करंट फ्लो हो रही है। तो सोचो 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 सोचो, तुम्हारे पास में जब करंट फ्लो हो रही है तो इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, मूव हो रहे हैं। इलेक्ट्रॉन जब मूव होते हैं तो हमने क्या सीखा है कि इलेक्ट्रॉन एनर्जी लेवल चेंज कर रहे हैं, तो वहाँ पे एनर्जी जो है वो क्या होगी, चेंज होगी ना, एनर्जी रिलीज होगी, एनर्जी अब्जॉर्ब होगी वाला सिचुएशन होगा, तो वो एनर्जी को क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। तो यहाँ पे heating effect of electric current, that means आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो कि this is known as Joule's law of heating. The law implies that heat produced in a resistor is directly proportional to the square of the current. ये कैसे आया, सब लोग सुनना मेरी बात। तो बेसिकली अगर आप चाहते हो कि इलेक्ट्रिक, अ, हमारे पास जो इलेक्ट्रिक करंट है उसके बारे में समझो, तो समझो सब लोग एक बात समझना कि जब हम किसी भी सर्किट की एनर्जी को निकालते हैं, एनर्जी मतलब कि व्हाट इज एनर्जी, अगर किसी को याद हो व्हाट इज पावर, तो पावर होता है आपके पास में बेसिकली कि आप रेट कितना कर रहे हो, मतलब वर्क डन की जो रेट होती है वही तो पावर होती है, यानी कि डब्ल्यू बाई टी। हम लोगों ने ये पढ़ा है बचपन में, है ना। तो यहाँ से आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ से निकाल सकते हो आपका वैल्यू। और अब मुझे बताओ कि W को किस, अगर आप किसी कंडक्टर के लिए लिख रहे हो, अगर आप W को किसी कंडक्टर के लिए लिख रहे हो, है ना, हमें बेसिकली क्या निकालनी है, एनर्जी निकालनी है, ठीक है, हमें एनर्जी निकालनी है, हम लोग निकालेंगे। तो W को आप लोग क्या लिख सकते हो, W को आप लोग लिख सकते हो V into Q, यानी कि W will be आपके पास में V into Q लिख सकते हैं ना। तो यहाँ से जब इसको हम लोग लिखेंगे V into Q, तो P will be your V into Q divided by T। तो आपके पास में क्या हो गया, ये एक रिलेशन मिल गया, यानी कि P is equals to V into में I। तो V into में I क्या है बेटा, ये आपके पास में एक टाइप का रिलेशन है। This is the relation of power. Power का रिलेशन होता है V और I की टर्म में। अगर आपको किसी भी सर्किट की पावर को रिप्रेजेंट करना होता है तो आप उसे कुछ इस तरीके से रज-, क्या कर सकते हो, शो कर सकते हो, ठीक है। तो जब भी आपको कुछ भी ऐसे रिप्रेजेंट करना होता है तो आप लोग क्या करते हो, टर्म को इजी बनाने की कोशिश करते हो। तो हमारे पास में मैंने सोचा कि हमको पहले क्या करना पड़ेगा कि अगर किसी भी, अ, हमारे पास इलेक्ट्रिकल सर्किट है तो उसमें पहले हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी कि यार कितना हमारे पास में जो वर्क है वो डन हो रहा है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे हमने पावर निकाल लिया। Basically power is nothing, voltage multiply by current. अब यहाँ पे जो जूल का हीटिंग इफेक्ट है वो बोलता है कि it is directly proportional to the square of current for a given resistance, directly proportional to the resistance for a given current, directly proportional to the time for which the current flows through a resistor. अब मैं ये क्यों बढ़ा रही हूँ, सब लोग सुनना।
तुम्हारे पास में ये मैं फॉर्मूला फॉर्मूला खेल रही हूँ, मुझे पता भी मैं फॉर्मूला फॉर्मूला खेल रही हूँ और ये तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ा होगा। तो हीटिंग इफेक्ट में हमको क्या करना है बेसिकली, हमको एनर्जी फाइंड आउट करनी है कि कितनी एनर्जी वो रिलीज कर रहा है। अगर हम करंट फ्लो कर रहे हैं किसी कंडक्टर में तो वो कितना हीट प्रोड्यूस कर रहा है, वो कितनी हीट एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है। तो if you know this is a relation, हम लोग जानते हैं, हम लोगों ने दो फंडामेंटल रिलेशन देखे, इसको मैं इक्वेशन वन दे देती हूँ, this is my equation one and this is my equation two. अगर मैं दोनों को इक्वल कर दूं तो कोई परेशानी नहीं, मैं दोनों को इक्वल कर सकती हूँ। जहां पे W is work, but you know that for energy we use H, H is heat energy, जिसको हम लोग लिखते हैं हीट एनर्जी या फिर E के टर्म में लिखते हैं। तो आपको पता है कि हम लोग जो वर्क डन करते हैं या P के और एनर्जी के बीच में रिलेशन जो होता है वो होता है E by T। नहीं पता तो बता दो बच्चा आपके पास में कि जो भी energy with respect to time होती है दैट इज योर पावर, ठीक है। तो आपके पास में P के जगह पे मैंने क्या पुट कर दिया, E, आ, आपका P के जगह पे मैंने पुट कर दिया H by T, तो क्या कुछ गलत होगा क्या? सही है, है ना? ओके, तो हमारे पास में हम लोग क्या कर सकते हैं बच्चा कि आपके पास में यहाँ पे हम लोगों ने लिखा इसको H by T, V is nothing but I R into I, तो यहाँ से हम लोगों ने लिख दिया आई स्क्वायर टी, ठीक है। तो आपके पास में H हो जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पर H will be equal to I square R into में एंड जूल, ठीक है। तो ये हमारे पास में बहुत ही सिंपल सा फंडा था। तो हम लोगों ने क्या किया, फॉर्मूला निकाला, फॉर्मूले के हिसाब से H is equal to I square T। तो H, यहाँ पे मैंने कुछ गलत कर दिया, लूजर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टाइम, हाँ ये लिखा हुआ time, time resistance and current. तो हमारे पास में H is directly proportional to I का square, H is proportional to your R, H is proportional to T। That means हम इसको लिखते हैं H equivalent to I square R T। और ये फॉर्मूला बहुत जरूरी है। इसका मतलब क्या होता है, अगर आपके पास में कोई कंडक्टर है, अगर आपके पास में कोई भी कंडक्टर है, तो कंडक्टर से या कंडक्टर के आप बोल सकते हो कि कितने टाइम में, कितनी देर में आपका कितना रेजिस्टेंस है और वहां पे आपका जो बच्चा करंट का वैल्यू है उसका स्क्वायर कर दीजिए तो आपको एनर्जी मिल जाएगी जितनी आपने इन्वेस्ट करी है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास में क्या हो गया, हमको पता चल जाएगा। अगर हमको करंट का वैल्यू पता है, अगर किसी सर्किट में मान लो तुम्हारे पास में ये सर्किट है, ठीक है, मान लो तुम्हारे पास में सर्किट है, इस सर्किट में आर रेजिस्टेंस है तो आर का वैल्यू तुम मान लो टेन ओम्स है, ठीक है। वोल्टेज मान लो यहाँ पे बारह वोल्ट का लगा हुआ है और तुम्हारे पास में, अ, मान लो करंट का वैल्यू जो है वो अराउंड तुम्हारे पास में लगभग, अ, मान लो कि थ्री एम्पियर मान लो एंड मैं बोल रही हूँ कि ये टी इक्वल टू एक मिनट या हम एक सेकंड की बात कर लेते हैं ना तो t equal to one second के लिए जलाया जा रहा है। तो क्या होगा यहाँ पे? तुम इसको फाइंड आउट करो। तीन मल्टीप्लाई बाय आपके पास में तीन का वर्ग कितना हो जाएगा? नौ nine multiply by ten multiply by one तो आपके पास में नाइन मल्टीप्लाई मतलब लगभग बोल सकते हो कि नाइन्टी जूल की जो एनर्जी है वो लॉस्ट हुई है इस सर्किट में एक सेकेंड तक करंट फ्लो करने में। यानी कि अगर मैं एक सेकेंड तक करंट फ्लो करती हूँ तो एनर्जी कितनी लॉस्ट हुई है? 90 जूल। तो ये चीज़ होता है इसका मतलब। ठीक है? तो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन का होता है बहुत सारी जगह। इवन मैंने कहा कि आयरन हो गया, लाइट बल्ब हो जाता है तो लाइट बल्ब के अंदर जो फिलामेंट लगा होता है वो नाइक्रोम का तार होता है। तो बेसिकली करता क्या है? ठीक है? तुम्हारे पास में बच्चा जो भी हम कह सकते हैं कि नाइक्रोम का तार सॉरी आपके पास में यहाँ पे यहाँ पे लगा होता है, एक एलॉय होता है जो कि हाई रेजिस्टेंस देता है। आप सब लोगों ने हीटर देखा होगा। हीटर के अंदर जो एनर्जी होती है वो हीट एनर्जी होती है और वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं खाना पकाने में, कुकिंग वगैरह में। ठीक है? आपके पास में बच्चा टंगस्टन का वायर हम लोग यूज़ करते हैं। तो क्या होता है ना कि जब लाइट के अंदर आप करंट फ्लो करते हो तो टंगस्टन का वायर जो होता है वो तेज़ी से क्या करता है, लाइट एंड हीट एमिट करता है, जिसके कारण आसपास की चीज़ें रोशन हो जाती है। ठीक है, सेम चीज़ आपने हेयर ड्रायर देखा होगा। हेयर ड्रायर में भी ऐसी कॉइल्स लगी होती है जो कि एयर को फ्लो करती है। यहाँ से क्या होता है, यहाँ वैक्यूम क्रिएट करते हैं जिससे एयर फ्लो हो जाती है यहाँ पर, और यहाँ पे होता है हीटर। तो ये तार के अंदर क्या होता है, आपके electricity फ्लो होती है और यहाँ पे आपकी जो भी हवा है वो गर्म हो जाती है और आप इस तरीके से ड्रायर का यूज़ करते हो। तो there are so many example of Joule's heating effect of current. हम लोग इसके बेस्ट न्यूमेरिकल करेंगे तो और क्लियर होगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक पावर। इलेक्ट्रिक पावर मतलब कि अगेन मैं वही बोल रही हूँ, P is equals to V into I, और ये होती है वॉट में। पावर को हम लोग वॉट में मापते हैं, ठीक है। तो the rate of doing work is power, this is also the rate of consumption of energy, यानी कि हम P is equals to लिखते हैं W by T और इसको हम लिखते हैं E by T, दोनों सेम चीज है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है बेटा, SI unit of power is watt. It is the power consumed by the device that carries 1 ampere of current when operated at the potential difference of 1 volt. Thus 1 volt will be equal to 1 volt into 1 ampere. तो हमारे पास में हम लोग P is equals to V into I से 1 वॉट पावर का वैल्यू निकाल सकते हैं, 1 वॉट पावर वैल्यू निकाल सकते हैं। और ये बेटा जो हम लोग वॉट की बात कर रहे हैं, एक वॉट जो है बहुत छोटा यूनिट होता है, बहुत छोटा यूनिट है, यानी कि आप करंट और वोल्टेज का मल्टीप्लाई करके बहुत छोटी यूनिट की बात कर रहे हो। तो आप लोग सोचो अगर हम बात करते हैं बहुत लंबे टाइम के लिए, यहीं से अगर आप सेम चीज सेम चीज करो, सेम चीज अगर मैं इसको एनर्जी के टर्म में निकलूं, यानी अगर आप मुझसे पूछो कि हम कितनी देर तक कितनी करंट फ्लो करते हैं जिससे हम कितनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं, अगर आप मुझसे वो पूछो तो यार मैं आपको एक चीज बताती हूँ, बहुत बढ़िया चीज आप लोग उसका आ, क्या बोलते हैं एप्लीकेशन देखोगे, and that is in your meter.
घर के अंदर सबके मीटर होता है। मीटर मतलब कि जो यूनिट मेजर करता है ना, बिजली का मीटर। तो बिजली के मीटर में आपने देखना वहां पे लिखा होता है इस तरीके से कुछ kilo watt hour. Kilo watt hour का मतलब क्या होता है सब लोग सोचना। इसका मतलब होता है एक घंटे में, एक घंटे में कितनी पावर आपने वेस्ट की है या एक घंटे में आपने कितनी पावर यूज करी है। तो यहाँ पे जो यूनिट चढ़ती है ना, तो वो यूनिट जो है बेटा, ये एक यूनिट जो होती है, एक यूनिट जो कि हमारी बिजली के मीटर की पावर होती है, वो इक्वल टू होती है आपके पास में एक किलो वाट आवर की। तो एक किलो वाट आवर का मतलब क्या है, जरा सॉल्व करके देखो इसको, कितने वाट आवर है आपके पास में, समझो जरा इस चीज को समझो, ये बहुत प्यारी चीज है। तो आप लोग यहाँ पे समझ सकते हो कि unit watt is very small, therefore in actual practice we use much larger unit called kilo watt. It is equal to hundred, sorry, 1000 watts. Since electrical energy is the product of power and time, the unit of electrical energy is therefore watt into hour. तो watt hour आपके पास में यूज करते हो। 1 watt hour is the energy consumed when 1 watt of power is used for 1 hour. कहने का मतलब ये है कि आप खुद देखो आपके पास में एनर्जी क्या होती है। Energy is nothing but P into T. हमको पता है कि हम ई एनर्जी यूज कर रहे हैं कब, जब P into T हो रहा है बेसिकली, यानी कि हमारे पास में जस्ट एज्यूम करो, मेरे पास में मैंने बोला कि मैंने 1 किलो वाट, या फिर हम लोग सॉरी हम लोग लिख सकते हैं इसको कि अगर मैंने आपसे बोला कि 1 किलो वाट पावर यूज किया है मैंने एक घंटे के लिए, एक आवर के लिए, तो कितने जूल एनर्जी इन्वेस्ट किया, इसको हम लोग बोलते हैं 1 यूनिट इक्वल टू 1 यूनिट। तो कितना इन्वेस्ट किया, चलो करके देखते हैं। तो E will be your, P का वैल्यू कितना है 1 किलो वाट, तो मैं इसको किलो को वॉट में कन्वर्ट कर देती हूँ, इट विल बी 1000। कितने घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, है ना। तो वॉट इंटू सेकेंड हमको लाना है बेसिकली। तो हम लोग देखते हैं कि हम बेसिकली सेकेंड के हिसाब से कितना यूनिट खर्च कर रहे हैं, एक सेकेंड में हम कितने वॉटेज खर्च कर रहे हैं, हम उसको निकाल रहे हैं। तो तुम्हारे पास में एक घंटे में कितने सेकेंड होते हैं, हाँ बेटा 3600, क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट्स, 60 मल्टीप्लाई बाय 60, 3600। तो यहाँ पे आप देखो 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 वॉट इंटू सेकेंड। तो आप लोग देखो कि एक किलो वाट आप लोग कितने वॉट की एनर्जी को खर्च कर रहे हो। आप लोग खुद देखो यार कि हम लोग एक वॉट एनर्जी में कितने, मतलब एक सेकंड में हम कितनी एनर्जी खर्च कर रहे हैं, आप खुद देखो यार, खुद देखो, मैं कुछ बता ही नहीं रही आपको। आप एक सेकंड में इतनी एनर्जी खर्च कर रहे हो तो आप सोचो तुम्हारे पास में तुम एनर्जी कितना ज्यादा कंज्यूम कर रहे हो। हमारा एनर्जी कंजप्शन का जो लेवल है वो कितना ज्यादा हाई हो रखा है भाई। इतनी एनर्जी कौन यूज करता है, हम लोग इतनी सारी एनर्जी को जो है बर्बाद कर रहे हैं। तो दैट इज द डिफरेंस बच्चा, that is the difference, that is the thing जो हमको समझनी है, जो हमें कवर अप करनी है, ठीक है। तो this is the energy difference. यहाँ तक पल्ले पड़ा सब लोगों के, okay, it is fine, okay. तो नाउ, नाउ अग-, अगर आप लोगों को यहाँ तक के सबको, अ, मतलब भेजे में घुस चुका होगा, सबके दिमाग में जो क्लियर, क्लियर हो चुका होगा, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि यार ये वैल्यू कितनी हो गई है। तो इसे अगर आप लोग देखो तो देखो 1 2 3 4 5 6, यानी कि हम लोग इतनी एनर्जी का कंजप्शन कर रहे हो। आप इसको और सिंप्लीफाइड कर सकते हो, जैसे कि ई का वैल्यू कितना हो जाएगा आपके पास में, एनर्जी जो है आप लोग यूज कर रहे हो वो है 3.6 into ten to the power six joules. इतनी एक सेकंड में एनर्जी वेस्ट करते हो, इसीलिए हम बोलते हैं कि पावर सेव करो, पावर सेव करो, ठीक है। चलो तो यहाँ पे बेटा आप लोगों ने ऐसे ही 12 वॉट के बिजली देखी होगी, आप बोलते हैं कि 12 वॉट का बल्ब, 12 वॉट का बल्ब का मतलब क्या होगा अब यहाँ पे। अब सेम चीज है आपके पास में कि अब सोचो ये हमारे पास में 12 वॉट का बल्ब है, बट अगर मैं आपसे बोलूं कि मेरे पास में 1 किलो वॉट का कोई हीटर है, तो 1 किलो वॉट का हीटर तुम 1 घंटे जलाते हो तो 1 यूनिट आएगा। अब वहीं पे तुम्हारे पास में एक क्वेश्चन है, मुझे बस एक क्वेश्चन बताओ कि तुम्हारे जो 12 वोल्ट है, है ना, तो 12 वॉट का जो बल्ब है, एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ आप लोगों से, मुझे जवाब देना, 12 वॉट का जो बल्ब है वो कितनी देर तक जलेगा जिससे 1 यूनिट आएगा, है ना। मतलब कि 1 यूनिट लाने के लिए 12 वॉट का बल्ब कितनी देर तक, आपको टी का वैल्यू फाइंड आउट करना है, कितनी देर तक चलेगा। वैल्यू आपको पता है वॉटेज में, ठीक है, तो आपको बस इतना फाइंड आउट करना, दैट्स इट, ठीक है। तो ये था आपका पूरा electricity. मुझे लगता है कि आपका इतना इलेक्ट्रिक करंट खत्म हो गया पूरा का पूरा। इसके अलावा जो न्यूमेरिकल्स है, कुछ चीज़ें छुटी हुई है, हम लोग करेंगे इसको कवर अप, ठीक है। पर मुझे लगता है कि इतना इनफ है, 2 घंटे ज़्यादा हो चुका है ऑलरेडी आप लोगों का पूरा सेशन। सबको जो चीज़ समझ में नहीं आई कमेंट डाउन कर देना, we will see in numerical session और एमसीक्यू प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है। दैट्स इट फॉर टुडे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, see ya, take care.